हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं ज्योग्राफी के चैप्टर, यानी ज्योग्राफी जो भूगोल है ये अत्यंत महत्वपूर्ण चैप्टर होने वाला है, क्योंकि इसमें हम भूगोल के विषय में बहुत ही विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे। चलिए देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है। जो हम करने जा रहे हैं अत्यंत महत्वपूर्ण चैप्टर भूगोल का है, जिसमें हम दूसरा चैप्टर करेंगे, यानी भूगर्भ और उसके पदार्थ। भूगर्भ और उसके पदार्थ से तो आप समझ ही गए होंगे कि अर्थ क्या है। भूगर्भ यानी पृथ्वी के अंदर पाई जाने वाली वो सारी चीज़ें जिसके बारे में हम अध्ययन करेंगे इस चैप्टर में, और उनके कौन-कौन से पदार्थ है जो पृथ्वी को एक संरचना तैयार करता है और पृथ्वी के अंदर कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो उसको उपयोगिता के लिए सिद्ध करते हैं। कहते हैं हमारे पृथ्वी में ऐसा बहुत से तत्व हैं, बहुत से एलिमेंट हैं जिसको साइंटिस्ट भी आज तक जान नहीं सके हैं। और इसी सब बातों का जो है यहाँ पर हम चर्चा करेंगे, जानेंगे कि इसमें क्या इंपॉर्टेंट है। आपको पता है कि दैनिक जीवन इंसानों का शुरू होता है तो इसी पृथ्वी पे ही होता है और हम पृथ्वी पे ही रहते हैं और आए दिन इसको पोल्यूशन भी कर रहे होते हैं। तो इसका क्या प्रभाव पड़ सकता है और इसमें क्या ज़रूरी है, तो उन सारी एलिमेंट को जो है विस्तार पूर्वक जानेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर अगर देखा जाए तो पहला हमारा जो टॉपिक है वो यही आता है कि पृथ्वी का आंतरिक भाग या भूगर्भ। देखिए, पृथ्वी का आंतरिक भाग या भूगर्भ का अर्थ यही रहा कि पृथ्वी के आंतरिक भाग को प्रत्यक्ष रूप से देखना संभव नहीं है, क्योंकि यह बहुत बड़ा गोला है और इसके भूगर्भीय पदार्थ की बनावट गहराई बढ़ने के साथ बदलती जाती है, यानी कई लेयर होती है। जैसे जैसे आप पृथ्वी के अंदर जाओगे आपको जो है हर तरह के लेयर दिखेगा और कहते हैं अंत में जो होगा आपको जो है आग के गोले दिखेंगे, जो कि बहुत काफ़ी विनाशकारी भी रहता है। तो कहते हैं ये बदलती हुई गहराई में जो बहुत कुछ हमें देखने को मिलता है, साइंटिस्टों ने बहुत खोज भी किया है इस पर। मनुष्य ने खनन एवं वेधन क्रिया द्वारा इसके कुछ ही किलोमीटर तक के आंतरिक भागों को जो है प्रत्यक्ष रूप से देख सका है। गहराई के साथ तापमान में तेजी से वृद्धि के कारण अधिक गहराई तक खनन और वेधन कार्य संभव नहीं है। भूगर्भ में इतना अधिक जो है ऊंचा तापमान है कि वह वेधन में प्रयोग किए जाने वाले किसी भी प्रकार के यंत्र को पिघला सकता है। तो ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि आंतरिक कोड में जो होती है बहुत से टेम्परेचर होते हैं जो कि बहुत बड़े साइंटिस्टों के लिए चिंता का विषय बना दिया है। इसलिए हम इसकी जो है गर्भ की जो है पूरी तरह से संरचना को समझना हमारे लिए संभव नहीं रह पाया है। इन सब कारणों के कारण जो है बड़े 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 साइंटिस्टों को जो है पृथ्वी गर्भ के विषय में प्रत्यक्ष जानकारी मिलने में कई कठिनाइयों का सामना करना पड़ा है। और पृथ्वी के विशाल आकार और गहराई के साथ बढ़ते तापमान ने जो है भूगर्भ के प्रत्यक्ष जानकारी की सीमाएँ निश्चित कर दी है, यानी उनकी जो है कुछ ही हद तक सीमा निश्चित है, उसके आगे वो नहीं जा सकते क्योंकि टेम्परेचर इतनी अधिक है कि ना तो उनका यंत्र वहाँ कार्य कर पाता है, न वो जा भी नहीं सकते। तो ये बहुत बड़ी जो है समस्या है, लेकिन फिर भी साइंटिस्टों के जो है कार्य कुशलता के कारण हमने पृथ्वी के विषय में बहुत कुछ जाना है और बहुत कुछ समझा है। यहाँ पर आपके समक्ष एक जो है डायग्राम है जो बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पृथ्वी हमारा कुछ इसी प्रकार से दिखता है, ठीक है। इसमें अगर आप देखोगे तो भूपट्टी जो ऊपरी परत है जो कि 45 किलोमीटर के अंतराल में रहती है, उसके बाद भूस्थल मंडल है जिसको 100 किलोमीटर के अंतराल में रहती है। और कहते हैं सारे जो है बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं। अगर सी वन की बात करें तो तरल पदार्थ की कोट बनी हुई है और सी टू जो है ठोस पदार्थों की तरल है जो कि काफ़ी गहराई तक विकसित है, यानी 1400 कुछ के आसपास है, जो कि बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट बताता है। अगर हम बात करें तो हम पृथ्वी के ऊपरी सतह पर रहते हैं, तो इस तरह से डायग्राम जो है आपको बहुत कुछ समझा सकता है। और ये भी समझाने के लिए पर्याप्त है कि मेडल सीमा भी आप देख सकते हो, तो इसके अंदर जो है क्या-क्या और भरी पड़ी है और क्या इसकी विशेषता है और मनुष्य के लिए कितनी लाभकारी है। चलिए देखते हैं अगले टॉपिक में। पर जो हमारा अत्यंत महत्वपूर्ण आगे जो टॉपिक आया है भूगर्भ की संरचना। देखिए हमने भी बात किया है कि भूगर्भ की संरचनाएँ किस प्रकार होती है और यहाँ जान के हमें और भी आश्चर्यचकित होगा कि इसकी जो है बनावट किस प्रकार है, कैसी संरचना है। तो इसके लिए आपको ध्यानपूर्वक समझने की आवश्यकता है, तो आप पृथ्वी की हर एक संरचना के विषय में जो है अच्छे से जान भी सकोगे। कहते हैं ये बहुत ज़रूरी है कि कुछ शब्द जो है आपके समक्ष भी दिखे। इसे Tripan study centre जो है हमेशा शब्द भी आपको डिस्प्ले किया जाता है जो कि अत्यंत महत्वपूर्ण रहता है। कहते हैं सिर्फ सुन लेने से नहीं होता है, देखने से भी होता है कि आप यहाँ पर क्या वर्ड के क्या उच्चारण हो रहा है। कहते हैं भूगर्भ की संरचना अत्यंत महत्वपूर्ण रहता है। पृथ्वी के आंतरिक परतों की वर्गीकरण और उसके मोटाई को जो है चीज संख्या 2.1 में हमने पहले ही देख लिए थे। पृथ्वी की सबसे अधिक गहराई वाली परत को हम कोट कहते हैं। ये आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण रहेगा कि पृथ्वी की सबसे अधिक गहराई वाली परत को कोट कहते हैं, जहां पर जो है साइंटिस्ट को जाना संभव नहीं है। ठीक है, पृथ्वी की सबसे अधिक गहराई वाले भाग को हम कोट कहते हैं और यह सबसे अधिक घनत्व वाली परत होती है, यानी ये सबसे अधिक डेंसिटी वाले परत होती है। और इसका घनत्व देखा जाए तो ग्यारह दशमलव जीरो से भी अधिक होती है, यानी ग्यारह से अधिक ही होती है मत देखा जाए तो। और ये लोहा और निकल धातुओं से बनी होती है, यानी यहाँ पर लोहा और निकल धातु की भरमार जो है पाया जाता है। इसलिए कोट को निफेल यानी निफेल के नाम से भी जाना जाता है, जिसमें निकल और फेरम लोहा को जो है आपस में मिला के निफेल बनाई गई है। से भी के नाम से इसको परिचित किया गया है। कोट को पुनः दो परतों में बांटा जा सकता है और इसकी भीतरी परत ठोस होते हैं, जिसे चित्र जो है सी टू से आपने दिखाई भी दिया था, यानी सी टू में आपने देखा था कि इसके जो है परत काफ़ी ठोस होती है। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम देखें सी वन भी हमने देखा था जो कि दर्शाया था कि परत जो होती है अर्ध तरल के रूप में होती है, यानी सी परत जो होती है आधी तरल के रूप में होती है, जो कि हमने देखा भी था। जो परत कोट के घेरे हुए होते हैं उसे मेंटल कहते हैं। जो परत कोट को घेरे हुए रहते हैं उसे हम मेंटल कहते हैं। और यह परत मुख्यतः सिलिका और मैग्नीशियम से बने होते हैं। ये बहुत बड़ी बात है कि ये सिलिका और मैग्नीशियम से बने हुए होते हैं, इसलिए इस परत को जो है सीमा ये नाम से, यानी सिलिका और मैग्नीशियम, यानी यहाँ पर देखा जाए सी तो सब सिलिका से लिया गया और म जो है मैग्नीशियम से लिया गया है, तो इसलिए इसका शॉर्ट फॉर्म के रूप में जो है सीमा नाम दिया गया है, कहते हैं। और इसका घनत्व जो होता है थ्री दशमलव एक से लेकर पाँच दशमलव एक तक होती है, यानी थ्री पॉइंट वन से फाइव पॉइंट वन तक होती है, जो कि बहुत काफ़ी विशेषताओं को दर्शाती है। मेटल पृथ्वी के सबसे ऊपरी परत को घिरा हुआ होता है, इसे स्थल मंडल कहते हैं। मेटल जो होती है पृथ्वी के सबसे ऊपरी परत से घिरा होता है, जहाँ स्थल मंडल होता है, जहाँ पर हम जीव जंतु रहते हैं, ठीक है। कहते हैं इसका घनत्व जो होता है टू दशमलव सेवेंटी फाइव और टू दशमलव नाइन्टी के आसपास होता है, यानी जो है टू पॉइंट सेवन फाइव और टू पॉइंट नाइन जीरो के तहत होती है। स्थल मंडल के प्रमुख निर्माण कर तत्व जो है सिलिका और एल्युमिनियम ही माना गया है, इसलिए इस परत की सतह यानी सिलिका और एल्युमिनियम से भी रिप्रेजेंट कर, करते हैं, यानी इसको सयाल के नाम से जाना जाता है, ठीक है। स्थल मंडल के ऊपरी भाग को जो है भूपट्टी कहते हैं, यानी स्थल मंडल के जो ऊपरी परत होती है उसको हम भूपट्टी कहते हैं, जहाँ पर बहुत से पेड़ पौधे होते हैं, जीव जंतु होते हैं, वो भूपट्टी के अंतर्गत आता है। तो इससे आपको बहुत क्लियरिटी आ जाएगी। साथ में अगर देखें आगे हम, तो यहाँ पर एक बॉक्स है जिसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट बात यहाँ केंद्रित किया गया है कि पृथ्वी के आंतरिक भाग के तीन प्रमुख केंद्रीकृत परतें होती है। एक तो कोड होता है, एक मेटल होता है, एक स्थलमंडल होता है। आपको कोड और मेटल और स्थलमंडल की बनावट के विषय में मैंने विस्तार पूर्वक समझाने की कोशिश की है, ठीक है। कहते हैं अगर एक बार समझ नहीं आता दो बार देखो, दो नहीं आता तीन बार देखो, लेकिन जब तक समझ ना आए उसको छोड़ो मत। तो मैंने अभी बताया था कि कोड किससे बने होते हैं, मेटल किससे बने होते हैं और स्थल किससे बने होते हैं, जो कि बहुत ज़रूरी बात आती है यहाँ पर। कोड को सबसे आंतरिक परत माना जाता है, यानी कोड जो होती है सबसे आंतरिक परत होती है जो कि निकल और लोह से बनी होती है। यानी आपको याद रखना चाहिए कि कोड जो होती है किससे बनी होती है दोस्तों, निकल और लोहा से बना हुआ होता है। और यह पृथ्वी की सबसे ऊपरी घनत्व वाली परत होती है। इसका निर्माण जो होती है निकल और लोह तत्व से हुआ होता है। उसके दूसरी जो होती है कोड तथा स्थलमंडल के बीच की परत को मेंटल कहते हैं, यानी कोड और स्थलमंडल के बीच की जो है परत को हम मेंटल कहते हैं। और इसके प्रमुख निर्माणकारी तत्व जो होते हैं सिलिका और मैग्नीशियम होते हैं।
उसके पश्चात स्थलमंडल पृथ्वी की सबसे ऊपरी परत होती है, जिसमें सिलिका और एल्युमिनियम तत्व की अधिकता पाई जाती है। यानी अगर आप पूरे निचोड़ देखोगे तो इस बॉक्स में जो है सारी निचोड़ दी गई है। कोई भी बच्चा अगर भूगोल शब्द सब्जेक्ट पढ़ता है तो ये उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा, जिसमें हम कोर, मेंटल और स्थलमंडल ही एग्जाम में पूछे जाते हैं कि किससे बना हुआ होता है, और इतना अच्छा विस्तृत जानकारी आपको कहीं भी प्राप्त नहीं हो पाएगा। यहाँ पर जो हमारा अत्यंत महत्वपूर्ण टॉपिक आया है, भूगर्भ में तापमान, दाब और घनत्व का क्या महत्व होता है। देखिए दोस्तों, कहते हैं अगर हम पृथ्वी की संरचनाओं की अध्ययन करें तो यहाँ पर जो है इन चीज़ों का जो है बहुत महत्व रहता है। कहते हैं तापमान जो होता है पृथ्वी को सदैव ही इफेक्टेड करता रहता है, और दबाव के वजह से जो है इसमें लावाएँ बनते हैं और घनत्व तो रहती ही रहती है। तो ये तीनों पॉइंट जो है अत्यंत महत्वपूर्ण है सभी चीज़ों के लिए जो पृथ्वी की संरचनाओं को प्रभावित करती है। बात अगर हम करें तापमान की, तो कहते हैं गहरी खान खानों और गहरे कूपों में से जानकारी मिलती है कि पृथ्वी के भीतर गहराई बढ़ने के साथ साथ तापमान भी बढ़ता रहता है। यानी यह बात ज्वालामुखी के उद्गारों में पृथ्वी के अंदर से निकलने वाले अत्यंत गर्म लावा से भी सिद्ध हो जाती है कि पृथ्वी के अंदर जो है बहुत ही गर्म है। देखा जाए तो अगर हम बात करें साइंटिस्टों की, तो उन्होंने खोज की ये किया था कि पृथ्वी का जो निर्माण हुआ है वो बहुत पहले समय में जो आग का गोला था, लेकिन ये धीरे धीरे जितना ठंडा होता गया यहाँ पर जीव जंतु का विकास होना संभव हो गया। तो इन अगर बातों को आधार हम लें तो ये बात यहाँ सिद्ध भी होता है, क्योंकि यह बात जो है ज्वालामुखी के उद्गम से पृथ्वी के अंदर से निकलने वाले अत्यंत गर्म लावा जो है इस बात को सिद्ध भी करता है कि भूगर्भ की ओर तापमान बढ़ता ही चला जाता है। विभिन्न परमाणुओं से स्पष्ट हो जाता है कि भूगर्भ में जो है धरातल से केंद्र की ओर तापमान बढ़ने की दर एक सामान्य नहीं होता है और कहीं पर यह तेज हो होती है और कहीं पर यह धीमी होती है। लेकिन अगर बात करें आरंभ में तापमान बढ़ने की औसत दर प्रत्येक 35 यानी 32 मीटर की गहराई पर जो है एक सेल्सियस होती है, यानी 32 मीटर की गहराई पर एक सेल्सियस नापी गई है। और तापमान की स्थिति जो है वृद्धि के आधार पर 10 किलोमीटर की गहराई में तापमान धरातल की अपेक्षा 300 सेल्सियस से अधिक होती है। कहते हैं जैसे जैसे हम धरती के नीचे चले जाते हैं वैसे वैसे तापमान बढ़ता ही चला जाता है। यदि हम बात करें अगर 40 किलोमीटर की गहराई में, तो कहते हैं 40 किलोमीटर की गहराई में जो होगा 1200 सेल्सियस से जो है टेम्परेचर होना संभव करेगा। तापमान की इस वृद्धि के दर से जो है अनुसार भूगर्भ के सभी पदार्थ पिघलते पिघली हुई व्यवस्था में होने चाहिए, जो कि एक प्रमाणित रूप में देखा भी गया है। कहते हैं अगर आप जितना नीचे जाओगे उतना ही आपको टेम्परेचर मिलेगा। तो इसका अर्थ है कि वहाँ के जो जितने भी मटेरियल्स होंगे सब के सब जो होंगे द्रव्य फॉर्म में होंगे, परंतु वास्तव में ऐसा नहीं है। चट्टान जितनी अधिक गहराई में होगी उसके पिघलने का तापमान बिंदु उतना ही ऊँचा होगा। देखिए ये बात भी बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि चट्टान जितनी अधिक गहराई में होगी उसके पिघलने का तापमान बिंदु उतना ही ऊँचा ही होगा। और इसका कारण यह है कि भूगर्भ में नीचे दबे शैलों पर ऊपर की शैलों की इतनी अधिक दबाव होती है, यानी ये सब प्रेशर के कारण ऐसा होता है, जिसे उनके पिघलने का तापमान बिंदु धरातल की तुलना में बहुत अधिक हो जाता है। उदाहरण के लिए बेलसर पट्टी लावा शैल धरातल पर जो है 1250 सेल्सियस पर पिघल जाती है, परंतु वही शैल भूगर्भ में 32 किलोमीटर गहराई पर जो है 1400 सेल्सियस तापमान पर पिघलेगी। तो इससे जो है साफ साबित हो जाता है कि जो धरातल पर 1250 जो है सेल्सियस पिघलता है, वही अगर हम धरती के नीचे देखें तो 1400 सेल्सियस पे पिघलता है। तो इस बात को जो है यहाँ प्रमाणित किया जा सकता है। भूकंप की तरंगे के व्यवहार से भी यह बात सिद्ध हो जाती है। इसमें इस बात की भी पुष्टि होती है कि भू भूगर्भ में तापमान के बदलने के साथ पदार्थ की संरचना में भी परिवर्तन काफ़ी देखने को मिला है। भूगर्भ के गर्भ के ऊपरी जो है 100 किलोमीटर में तापमान बढ़ने की दर जो है 12 सेल्सियस प्रति किलोमीटर के हिसाब से माना गया है और अगले 300 किलोमीटर में यह वृद्धि दर 20 से प्रति किलोमीटर है और इसके बाद यह वृद्धि दर केवल 10 सेल्सियस प्रति किलोमीटर रह जाती है। यानी जैसे जैसे आप पृथ्वी के अंदर जाओगे वैसे वैसे इसके जो है टेम्परेचर बढ़ने की दर बढ़ता ही चला जाएगा। इससे स्पष्ट होता है कि धरातल के नीचे तापमान बढ़ने की दर पृथ्वी के केंद्र की ओर घटती जाती है और इस गणना के अनुसार पृथ्वी के केंद्र का तापमान लगभग 4000 सेल्सियस से 5000 सेल्सियस के बीच मापी जाती है। कहते हैं भूगर्भ में इतना ऊँचा तापमान उच्च दाब के फलस्वरूप हुई है और रासायनिक प्रक्रियाओं और रेडियोधर्मी तत्व के विखंडन के कारण ही ये सब संभव हुआ है। तो इसमें कोई दो राय नहीं है। कहते हैं अगर हम बात करें यहाँ पर रेडियोधर्मी तत्व की तो कहते हैं इस सब के कारण ही इतनी जब टेम्परेचर में जो है वृद्धि हुई है। और ये बहुत बड़ी बात आ जाती है कि केंद्र में तापमान जो है 4000 सेल्सियस से 5000 सेल्सियस के बीच में होना सुनिश्चित किया गया है, जो कि एक बहुत बड़ी अमाउंट को दर्शाती है। उसके पश्चात हमारे समक्ष है प्रेशर यानी दबाव। कहते हैं दबाव, देखिए भूगर्भ में ऊपरी परतों की बहुत अधिक भार के कारण पृथ्वी की सतह से जो केंद्र की ओर जाने पर दबाव भी निरंतर बढ़ता ही चला जाता है। पृथ्वी पर जितना भार पड़ेगा उतना ही जो है आंतरिक क्षेत्र में भी दबाव पड़ेगा, ये साधारण बात है। पृथ्वी केंद्र पर अत्यधिक दाब है, यह दबाव जो है समुद्री तल पर वायुमंडल दाब से जो है 30 से 40 लाख गुना अधिक है। केंद्र पर जो उच्च तापमान होने के कारण यहाँ पाए जाने वाले पदार्थ को द्रव्य रूप में होना स्वाभाविक बात है, परंतु इस ऊपरी भारी दबाव के कारण यह द्रव्य रूप ठोस का आचरण करता है। संभवतः इसका स्वरूप जो है प्लास्टिक नुमा ही होती है। कहते हैं यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट बात आ जाती है कि उच्च तापमान होने के कारण यहाँ पाए जाने वाले पदार्थों का द्रव्य में होना एक स्वाभाविक बात है, परंतु ऐसा संभव नहीं हुआ है। परंतु इसे ऊपरी दबाव के कारण जो है द्रव्य रूप ठोस का आचरण करता है, संभवतः इसका स्वरूप जो प्लास्टिक गुणनुमा ही हो सकती है।
अगर हम बात करें इसके डेंसिटी की, यानी घनत्व की, तो ये बात साबित हो जाता है कि पृथ्वी के केंद्र की ओर निरंतर दबाव के बढ़ने और भारी पदार्थ के होने के कारण इसकी परतें का घनत्व भी बढ़ता चला जा रहा है। अंततः सबसे गहरे भागों में अत्यधिक घनत्व वाले पदार्थ का होना एक स्वाभाविक बात है और इसके बारे में अनुच्छेद जो है टू पॉइंट पहले ही चर्चा की जा चुकी है। दोस्तों, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है कि इसका तापमान, दबाव और जो घनत्व का जो है पृथ्वी पर बहुत ही प्रभाव पड़ता है। पृथ्वी पे आप जैसे जैसे आप नीचे की तरफ जाओगे आपको टेम्परेचर चर बढ़ता हुआ नजर आएगा और इसका सबसे बड़ा सबूत जो है लावा है, क्योंकि लावा जो है पृथ्वी के जो है आंतरिक कोर से निकलती है और वो काफ़ी गर्म होती है, इसलिए लावा के रूप में जो है कभी-कभी विस्फोट होती है और ये तब होती है जब पृथ्वी पे काफ़ी दबाव पड़ता है। यहाँ पर जो हमारा अत्यंत महत्वपूर्ण आया है भूपट्टी के पदार्थ। देखिए, भूपट्टी जो होती है उसमें कौन-कौन से पदार्थ जो होते हैं इंपॉर्टेंट अपना स्थान रखते हैं। कहते हैं स्थलमंडल के सबसे ऊपरी वाले भाग को हम भूपट्टल कहते हैं, यानी ऊपरी वाली भाग अगर जहाँ पर इंसान रहते हैं तो आप समझ सकते हो कि कितने पदार्थों से ये बने हुए होते हैं और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट भी रहता है। यह पृथ्वी का सबसे महत्वपूर्ण भाग है क्योंकि इसकी ऊपरी परत सतह पर मनुष्य रहते हैं। कहते हैं जिन पदार्थों में जो है काफ़ी भूपट्टी बनी रहती है, यानी बनी होती है, जिन पदार्थों से भूपट्टी बनी होती है उन्हें शैल कहते हैं। ये बहुत बड़ी बात आ जाती है यहाँ पर कि जिन पदार्थों से भूपट्टी बनी होती है उन्हें शैल कहते हैं और शैल विभिन्न आकार की हो सकती है। शैल ग्रेनाइट की तरह ठोस भी हो सकती है, चिकनी मिट्टी की तरह मुलायम भी हो सकती है और बजरी की समान जो है बिखरी हुई भी हो सकती है। यानी भूपट्टी के विषय में जो हम यहाँ पर जानना कोशिश कर रहे हैं, ये पृथ्वी के पदार्थ के रूप में जो है बहुत सी चीज़ें पाई जाती है। जैसे कि यहाँ पर बताया भी गया है कि ग्रेनाइट की तरह ठोस भी हो सकती है, चिकनी मिट्टी की तरह मुलायम भी हो सकती है और बंज जो है बजरी की तरह ये बिखरी हुई भी हो सकती है। शैलों के विभिन्न रंग, भार और कठोरता भी हो सकती है, यानी शैल जो होते हैं कई रंग के हो सकते हैं, उनकी कई कोई भी भार हो सकता है, उनकी कोई भी कठोरता दिख सकती है। शैल खनिजों से बने होते हैं, ये बात भी इंपॉर्टेंट है। देखिए दोस्तों, शैल जो होते हैं खनिजों से बने होते हैं और वे एक या एक से अधिक खनिज का मिश्रण होता है। आप मिट्टी ही ले लो, मिट्टी में कई तरह के जो है धातु तत्व जो है आपको मिल जाते हैं, तो इसलिए कोई दो राय नहीं है कि ये वे जो एक या एक से अधिक खनिज मिश्रण के बने होते हैं और दूसरी ओर खनिज एक या एक से अधिक तत्वों के निश्चित अनुपात में मिलने से बनते हैं। खनिजों में एक निश्चित रासायनिक संगठन भी होता है, जो कि बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है। तो रासायनिक तो होगी होगी, जनरल सी बात है। अगर बात यहाँ पर हम करें भूपट्टी दो हज़ार से भी अधिक खनिज से बनी हुई होती है, तो आपको आश्चर्यचकित लगेगा, क्योंकि यह आपको शायद पहली बार पता लगा होगा कि भूपट्टी जो है दो हज़ार से भी अधिक खनिजों से बने होते हैं, परंतु इनमें से केवल छः जो होते हैं।
जिनकी सबसे अधिक अधिकता होती है, यानी सिर्फ छह खनिज की जो है सबसे अधिक अधिकता होती है। इन्हीं का जो है पृथ्वी के ऊपरी परत के निर्माण में विशेष योगदान होता है। अब देखिए एग्जाम में कई बार पूछा जा सकता है, कोई भी क्लास के आप बच्चे हो, लेकिन आपके लिए अगर सिलेबस में ये है तो बहुत जरूरी रहेगा। तो छह खनिज कौन से कौन होते हैं? फेल्सपार, क्वार्ट्ज, पायरोक्सीन, एम्फीबोल्स, अभ्रक और ओलिविन। ये छह जो होते हैं अधिक मात्रा में पृथ्वी के भूपट्टी पे पाए जाते हैं। अगर देखा जाए तो पृथ्वी के भूपट्टी पे जो है 2000 से भी अधिक खनिज पाए जाते हैं, लेकिन छह का जो है अपना विशेष महत्व रहता है। ग्रेनाइट एक ठोस शैल है और इसके निर्माणकारी खनिज क्वार्ट्ज और फेल्सपार और अभ्रक है, और इन खनिजों के अनुपातों में विभिन्नता होने से ग्रेफाइट के रंग और उसकी कठोरता में काफ़ी अंतर देखने को मिलता है। और जिन खनिजों में धात्विक अंश होते हैं उन्हें धा-, धात्विक खनिज कहते हैं। यानी देखा जाए कि जिन खनिजों में धात्विक अंश होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? धात्विक खनिज। यहाँ पर एक बात इंपॉर्टेंट आया है कि हेमटाइल्स एक प्रमुख लौह अयस्क है। कभी-कभी एग्जाम में ये भी एमसीक्यू में पूछा जा सकता है कि हेमटाइट का प्रमुख अयस्क क्या है, तो लौह अयस्क है हेमोटाइल्स, ठीक है, प्रमुख लौह अयस्क है। यह धात्विक खनिज के रूप में है और अयस्क धात्विक खनिज ही होते हैं जिनमें धातु का निकलना लाभकारी होता है और शैलों का निर्माण खनिज से ही हुआ है। इसका मानव जीवन में बहुत ही महत्व रखता है और बहुत जरूरी भी है। आगे का टॉपिक जो हमारा होगा शैलों के प्रकार, तो देखते हैं शैलों के प्रकार क्या। यहाँ पर जो हमारा अत्यंत महत्वपूर्ण टॉपिक आया है शैलों के प्रकार। देखिए शैलों के प्रकार किसके अंतर्गत है, हम जो यहाँ पर चैप्टर कर रहे हैं भूगर्भ और उनके पदार्थ, तो इसी के रिगार्डिंग जो हमारा अत्यंत महत्वपूर्ण टॉपिक आया है शैलों के प्रकार। देखिए पृथ्वी के अगर पार्ट की हम संरचनाओं की बात करें तो इसमें शैलों के प्रकार अगर नहीं जानिएगा तो यह अधूरा रह जाएगा। कहते हैं ये कई क्लासों के बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट रहता है, चाहे जिस क्लास में अगर बच्चे हैं अगर उनमें शैलों के प्रकार है तो ये अत्यंत महत्वपूर्ण उनके समझ के लिए रहेगा। कहते हैं शैलों में अपने गुण और कणों के आकार उनके बनने की प्रक्रिया के आधार पर विभिन्न आकार की होती है, जो जनरली बात है। निर्माण क्रिया की दृष्टि से शैलों की जो है तीन वर्ग में डिवाइड किया गया है, यानी आग्नेय चट्टान, अवसादी चट्टान और रूपांतरित चट्टान। ये तीनों जो है शैलें हैं जिसको आप आग्नेय शैलें भी कह सकते हो, अवसादी शैलें और रूपांतरित शैलें भी कह सकते हो, या चट्टान के रूप में भी इसको जो है परिभाषित कर सकते हो। तो इसमें कोई दो राय नहीं है। कहते हैं बहुत इंपॉर्टेंट बात आता है। अगर हम बात करें पहले की, यहाँ पर जो हमारा अत्यंत महत्वपूर्ण आया है आग्नेय शैल। देखिए आग्नेय शैल बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें जो अगर बात हम आग्नेय शैल की बात करते हैं तो एग्नियम्स अंग्रेजी भाषा का शब्द है और ये लैटिन भाषा के जो है इग्नेस शब्द से बना हुआ है। इग्नेस शब्द का अर्थ ही होता है अग्नि यानी फायर। इससे जो है इन शैलों की उत्पत्ति स्पष्ट हो जाती है, अर्थात वह शैल जिनकी उत्पत्ति अग्नियों से हुआ है उन्हें अग्नि शैल कहते हैं। तो देखा जाए तो अग्नि शैल का जो उत्पत्ति होता है लावा से ही होता है, क्योंकि ये जो है अग्नि से ही बना हुआ होता है। अग्नि शैल अति तप्त और चट्टानी तरल पदार्थ जिसे मैग्मा कहते हैं से बना हुआ होता है और ये ठंडे होकर जो है जमने से बनती है। भूगर्भ के जो है मैग्मा के बनने के निश्चित गहराई की हमें जानकारी अभी नहीं हुई है। यह संभवतः विभिन्न गहराई पर बनता है जो कि 40 किलोमीटर से अधिक नहीं हो सकती, क्योंकि 40 किलोमीटर इसकी निर्धारित की गई है। शैलों के पिघलने से जो है आयतन में वृद्धि होती चली जाती है, जिसके कारण भूपट्टी जो है टूटती है या उसमें दरारें पड़ती है और इस खुले छिद्रों या मुखों के सहारे ऊपर से पड़ने वाले दबाव में काफ़ी कमी आ जाती है और इससे ही मैग्मा जो होती है बाहर निकल जाती है। अगर ऐसा न हो तो ऊपर से पड़ने वाले अत्यधिक दाब मैग्मा को जो है बाहर जाने नहीं देगा, जो कि बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट बात रहता है कि इसे मैग्मा की बाहर निकलने की प्रक्रिया होती है, क्योंकि दबाव जब पड़ेगा तभी ये बाहर निकलेगा। अगर ऐसा नहीं होगा तो पड़ने वाला दाब जो होगा मैग्मा को बाहर जाने से नहीं देगा, रोक देगा उसको। जब मैग्मा धरातल पर निकलता है तो उसे लावा के रूप में हम जानते हैं, यानी हम उसको लावा कहते हैं। पिघला हुआ मैग्मा जो है भूगर्भ या पृथ्वी की सतह पर जब ठंडा होकर ठोस रूप धारण कर लेता है तो हम इसको अग्नेय शैल के निर्माण कहते हैं, यानी अग्नेय चट्टान के नाम से भी जानते हैं। पृथ्वी के आरंभिक भूपट्टी अग्नेय शैलों से बनी हुई होती है। अंत अन्य सभी शैलों का निर्माण जो होता है अग्नेय शैलों से ही की जाती है और इसी कारण अग्नेय शैलों को जो है जनक या मूल शैल भी कहते हैं, यानी सभी जो शैलों का निर्माण होता है तो अग्नि शैलों से ही होता है, इसलिए कई जगह पर तो इसको जनक भी कहा जाता है या मूल्य आधार भी कहा जाता है। भूगर्भ के सबसे ऊपरी जो है 16 किलोमीटर की मोटाई में अग्नि शैलों का लगभग पंचानवे प्रतिशत है, यानी देखा जाए तो 16 किलोमीटर की मोटाई में अग्नि शैलों की जो है लगभग पंचानवे प्रतिशत मानी गई है। अग्नि शैलें सामान्यतः ठोस, भारी और विशाल काय और दबेदार भी होती है, जो कि बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कहते हैं निर्माण स्थल के आधार पर अग्नि शैलों के दो वर्गों में बांटा जा सकता है। पहला जो हमारा यहाँ पर आया है हमारे समक्ष वो है बाहरी अग्नि शैल। देखिए बाहरी अग्नि शैल क्या होती है, देखा जाए तो धरातल पर लावा के ठंडा होकर जमने से ये बनती है, यानी बाहरी अग्निशैल होती है जो कि पहली हमारा है, ये जो धरातल पर लावा के ठंडा होकर जमने से बनती है और इन शैलों की संरचना में लावा बहुत जल्दी ठंडा भी हो जाता है, यानी लावा जो होती है, जो आग निकलती है पृथ्वी के धरातल से, वो बहुत जल्दी ठंडा भी हो जाती है और लावा के जल ठंडा होने से इसमें छोटे आकार के रवे बने होते हैं, इन्हें ज्वालामुखी शैल भी कहते हैं। और ग्रैबो और जो है बेसाल्ट बाहरी अग्नि शैलों के सामान्य उदाहरण है और यह शैल ज्वालामुखी क्षेत्रों में पाई जाती है। भारत के दक्कन पठार की जो है रेगूर अथवा काली मिट्टी लावा से बनी हुई होती है, यानी अगर आप रेगूर के बारे में जानते हो और काली मिट्टी के बारे में जानते हो तो आपको पता होना चाहिए कि ये जो होती है लावाओं अग्नि शैलों से ही बनी होती है, यानी बाहरी शैलों का कारण इसका निर्माण होता है। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है आंतरिक अग्नि शैल की संरचना मैग्मा के जो है धरातल के नीचे जमने से होती है, यानी आंतरिक अग्नि शैल जो होती है मैग्मा के धरातल के नीचे जमीन से नीचे जो है जमने के कारण होती है और धरातल के नीचे जो है मैग्मा धीरे धीरे ठंडा होता है, यानी इसका जो प्रोसीजर है धीरे धीरे ठंडा होना, जबकि बाहरी अग्नि शैल जो होती है डायरेक्ट ठंडा हो जाती है। अंत इन शैलों में जो है बड़ा आकार के रबे बने बन जाते हैं। अधिक गहराई में पाई जाने वाले आंतरिक शैलों को जो है पतालीय अग्निशैल भी कहते हैं, यानी दूसरा इसका नाम जो है पतालीय अग्निशैल कहते हैं। अगर जो ग्रेनाइट और जो है डेलराइट आंतरिक अग्निशैलों के सामान्य उदाहरण हैं। हमने जब पृथ्वी के कोट सेक्शन का जो वर्णन देखा था तो उसमें ग्रेनाइट और डेलराइट जो है आंतरिक क्षेत्रों में ही पाया गया था। दक्षिण पठार के हिमालय क्षेत्र में ग्रेनाइट शैलों के विस्तृत जो है भूखंड देखा जा सकता है और आंतरिक जो है अग्निशैलों की आकृति कई आकार की होती है। यहाँ पर जो एक डायग्राम दिखाया गया है वो है अग्नेय शैल की। देखिए यहाँ पर दिखाया जा रहा है कि जो मैग्मा होती है नीचे होती है और मैग्मा जो है किस प्रकार जो है बाहर निकल के बाहर अग्नि शैल का निर्माण करती है और शील होती है आंतरिक अग्नि शैल का जो है निर्माण कर रहा है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। ये साधारण अगर आपको लगे डायग्राम साधारण नहीं दिखेगा, लेकिन देखा जाए तो बहुत ही विस्तृत यहाँ पर इंफॉर्मेशन देने की कोशिश की गई है। यदि हम इस चित्र का अगर अध्ययन करें तो हम पाते हैं कि भूपट्टी में मैग्मा के ठंडा होने पर विभिन्न आकृतियों में अग्नि शैल बनती है और ये आकृतियाँ शैलों में प्राप्त स्थान तथा मैग्मा के दबाव पर निर्भर करती है। बैथोलिथ, सील और जो है डाइक, इसके कई उदाहरण हैं। कहते हैं बैथोलिथ बड़े आंतरिक अग्नि चट्टानी पिंड है और इनका आकार कुछ सौ किलोमीटर से हजारों किलोमीटर तक होता है और ये विश्व के बड़े पर्वत समूहों को जो है स्थूल कोड होते हैं। लाखों वर्षों के अपरदन के कारण कभी-कभी इनकी जो है असामान्य गुंबदनुमा छत जो है धरातल पर दिखाई देने लगती है। कहते हैं बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट बात यहाँ आ जाती है। पूर्ववर्ती शैलों के बीच मैग्मा के जो है समांतरण सतहों के रूप में जमने के रूप जो है रूप स्वरूप को भी सील कहते हैं। यानी देखा जाए तो पूर्ववर्ती शैलों के बीच मैग्मा के जो है समांतर तहों के रूप में जमने के रूप को भी सील कहते हैं। डायक शैलों के बीच मैग्मा का जो है लंबवत जमाव होता है और इसकी लंबाई कुछ तक मीटर से लेकर कई किलोमीटर तक और चौड़ाई कुछ एक सेंटीमीटर से लेकर सैकड़ों मीटर तक हो सकती है। कहते हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट बात रहता है कि इसकी लंबाई कुछ एक मीटर से लेकर कई किलोमीटर, चौड़ाई कुछ सेंटीमीटर से लेकर सैकड़ों मीटर तक हो सकती है। रासायनिक गुणों के आधार पर जो अग्नि शैलों के दो वर्गों में विभाजित किया जा सकता है, एक जो होता है अम्लीय और दूसरा होता है क्षारीय शैल। यानी अम्लीय अम्लीय और क्षारीय शैल के रूप में इसको जो है प्रभावित किया जा सकता है। ये क्रमशः अम्लीय और क्षारीय लावा के जमने से बनती है। अम्लीय अग्नि शैलों की जो है सिलिका की मात्रा जो है पैंसठ प्रतिशत होती है। ये बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि जो है अम्लीय अग्नि शैलों में सिलिका की जो मात्रा होती है पैंसठ प्रतिशत होती है और इसका रंग बहुत ही हल्का होता है और ये कठोर मजबूत शैल होते हैं। ग्रेनाइट इसी प्रकार की शैल का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है, यानी अम्लीय अग्नेय शैल की जो सबसे अच्छा एग्जाम्पल है वो है ग्रेनाइट, जो कि काफ़ी सिलिका जो होती है पैंसठ प्रतिशत के रूप में होती है। क्षारीय अग्नेय शैलों में सिलिका की मात्रा जो है अम्लीय शैल से बहुत कम पाई जाती है और इसमें सिलिका की मात्रा जो है पचपन प्रतिशत से कम होती है, यानी पचपन से देखा जाए तो कम ही होती है। शैली जो ऐसी शैलियों में लोहे के जो है मैग्नीशियम की अधिकता होती है और इसका रंग गहरा और काला होता है और इस पर जो है ऋतु अपक्षय का बहुत प्रभाव पड़ता है। ग्रेबो, बेसाल्ट और डोलोराइट क्षारीय शैलों के उदाहरण हैं। यहाँ पर जो एक बॉक्स आया है अत्यंत महत्वपूर्ण है। कहते हैं इस बॉक्स में बहुत सी बातें जो है आपके समझ के लिए जरूरी है। कहते हैं अग्नि शैल तप्त द्रवित पदार्थ को हम मैग्मा कहते हैं अथवा लावा के ठंडा होकर जमने से बनती है। यानी जो मैग्मा होता है वो काफ़ी गर्म होती है, लेकिन फिर भी ये ठंडा होने के बाद जो लावा ठंडा होती है तो अग्नि शैल की तप्त द्रवित पदार्थ मैग्मा के रूप में होता है और लावा को ठंडा होकर जमने से ये बनती है। बाहरी अग्नि शैल धरातल पर लावा के ठंडा होकर जमने से बनती है, यानी बाहरी अग्नि शैल के धरातल पर लावा को ठंडा होकर जमने से बनती है और इसमें जो है बेसल्ट और ग्रैबो इसके सबसे अच्छा उदाहरण है। आंतरिक अग्नि शैल धरातल के नीचे मैग्मा के जमने से बनती है और ग्रेनाइट इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है। यहाँ पर जो हमारे समक्ष आया है अवसादी शैल है। देखिए अवसादी चट्टानों में क्या खासियत होती है। इन शैलों की संरचना जो है अवसादी के निरंतर जमाव से ही होती है और यह अवसाद किसी भी जो है पर्वतीय शैल, अग्नेय और रूपांतरित और या अवसादी शैलों के जो है अपरदित मलबा हो सकता है। अवसादों का जमाव परतों के रूप में होती है और इसलिए इन शैलों को जो है परतदार शैल भी कहा जाता है। यानी अगर देखा जाए तो अवसादी शैलों का जो होता है धीरे धीरे जमाव होती है, यानी एक परत बाई परत चढ़ती रहती है, इसलिए इसको परतदार शैल भी कहते हैं। और इन शैलों की जो मोटाई है कुछ मिमी से लेकर कई मीटर तक भी हो सकती है, यानी एम एम से लेके जो है मीटर तक भी हो सकता है, ये बहुत बड़ी बात है। और इस शैलों की परतों के बीच में जीवाश्म भी मिलते हैं, यानी देखा जाए तो इस परत में काफ़ी जीवाश्म मिलते हैं, यानी फॉसिल फ्यूल मिलते हैं जो लाखों साल पहले जीव जंतु मर गए थे, विघटित हो गए थे, तो इससे जीवाश्म बन गए थे। जीवाश्म जो है प्रागैतिहासिक काल के पशु और पौधों के अवशेष के रूप में होते हैं और यह अवशेष अवसादी शैलों की परतों में दबकर भर भार बढ़ने के कारण जो है ठोस रूप धारण कर लेती है। धरातल पर अधिकतर जो है अवसादी शैलों का विस्तार मिलती है, परंतु ये शैलें कम गहराई तक ही मिल पाती है। शैलों से पहले अनेकों कण टूटते हैं और फिर उन टूटे कणों के परिवहन के कारक बहता जल, समुद्री लहरें और हिमानी पवन आदि एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाते हैं। जब परिवहन के कारकों में इन कणों को ढोने की शक्ति में कमी आ जाती है तो यह समुद्री झील या नदी के शांत जल में अथवा अनंत उपयुक्त स्थानों पर जमाव हो जाता है।
ढोकर लाए गए शैलों के कणों किसी स्थान पर जमा होने की प्रक्रिया को ही अवसादन या निक्षेपण कहते हैं। यानी कहीं इकट्ठा हो जाने की प्रक्रिया को जो है हम हम क्या कहते हैं, अवसादन या निक्षेपण कहते हैं। अवसादी शैलों का नाम जो है अवसाद ढोने वाली कारकों और उनके जमाव स्थलों के संदर्भ में रखा गया है, जैसे कि नदी नदीकृत शैल, झील सर, सरोवर शैल, समुद्री समुद्रीकृत शैल और मरुस्थल पवनकृत शैल, हिमानी जो है हिमकृत शैल आदि इसके अंतर्गत आता है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट बात यहाँ आती है। अवसादी प्राय जो है बारीक कणों से निर्मित मुलायम परत होती है। यानी अवसाद का मतलब यही होता है दोस्तों कि ये बहुत ही मुलायम परत होती है। आरंभ में ये बालू मिट्टी के रूप में होती है और कालांतर में यही पदार्थ भारी दबाव के कारण जो है संयुक्त रूप धारण कर ठोस बन जाती है। यानी पहले बालू के रूप में होती है, यानी रेत रेत जैसी होती है, लेकिन बाद में जो होता है ये काफ़ी ठोस बन जाती है और अवसादी शैलों का निर्माण करते हैं। आरंभ में अवसादी शैलों का जो है जमाव क्षैतिज रूप में होती है, बाद में चलकर ये भूपट्टी में हुए हलचलों के कारण जो है झुकाव पैदा हो जाती है। बलुआ पत्थर शैल और चूना पत्थर और जो डोलोमाइट्स अवसादी शैल के कुछ एग्जाम्पल है। यानी बलुआ पत्थर शैल, चूना पत्थर और डोलोमाइट अवसादी शैलों के कुछ एग्जाम्पल हैं। परिवहन के विभिन्न कारक जैसे बहता जल, पवन और हिमानी अवसादों से अलग अलग आकारों में बांटते रहते हैं। विभिन्न आकार के अवसाद जो अनुकूल परिस्थिति पाकर एक दूसरे से जुड़ जाते हैं। कंग्लोमरेट इस प्रकार के अवसादी शैलों का एक उदाहरण है और इस प्रकार की प्रक्रिया से बनी शैलों की भौतिक अवसादी शैल भी कहते हैं। पेड़ पौधे अथवा जानवरों से प्राप्त जैवीय पदार्थ को एकीकरण से बनी अवसादी शैलें जैविक मूल की शैल होती है। कोयला और चूना पत्थर जैविक मूल्य की अवसादी शैलों के अंतर्गत ही आता है। अवसादों की संरचना जो है रासायनिक प्रक्रिया से भी संभव है। जल अपनी घुलन प्रक्रिया के द्वारा शैलों से बहुत सारे रासायनिक तत्व ग्रहण कर अवसाद के रूप में जमा कर जाते हैं और यही अवसाद जो है कालांतर में शैल बन जाता है। जैसे सेंध नमक, जिप्सम, सोडा आदि सब इसी प्रकार के शैलों की कुछ एग्जाम्पल हैं। कहते हैं संसार के जो विशाल का है बलित पर्वत जैसे हिमालय, एंडीज आदि की रचना शैले से हुई है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि कहते हैं विशाल काय बलित पर्वत जैसे हिमालय और एडीज जो है शैल चट्टानों से ही निर्मित हुए हैं। संसार के सभी जलोढ़ निक्षेप से अवसादों की एकत्रित के रूप में है। अंत सभी नदियाँ जो है द्रोणीय विशेषकर उनके पदार्थ और डेल्टा अवसादों के जमाव से बनते हैं। इनमें से जो है सिंधी गंगा मैदान और जो है गंगा ब्रह्मपुत्र का डेल्टा सबसे उत्तम उदाहरण में से एक माना जा सकता है। कहते हैं अगर हम कुछ फैक्ट की बात करें तो इंपॉर्टेंट बात यही आता है कि अवसादी शैलों की रचना जो है अवसादों के एक से ऊपर एक जमाव होने के परिवर्तन स्वरूप हुआ है और इन शैलों में पड़ते होती ही है। अंत इन परतदार भी कहते हैं। यानी अवसादी शैलों की संरचना अवसादों के एक से ऊपर एक जमाव होने के परिणाम स्वरूप होती है और इन शैलों में जो है परतें होती है। अंततः इन्हें परतदार शैली भी कहते हैं। जीवाश्म में जो है प्रो ऐतिहासिक काल के पेड़ पौधे अथवा पशुओं के अवशेष है जो अवसादी शैलियों की परतों के बीच में दबकर ठोस रूप धारण कर चुके हैं। यहाँ पर जो हम बात करने जा रहे हैं अंतिम जो है चट्टान यानी शैल की, जिसमें रूपांतरित और कालांतरित शैल के रूप में हमारे समक्ष प्रस्तुत है। कहते हैं पर्वतीय जो है प्रदेशों में अधिकांश शैलों में परिवर्तन के प्रमाण मिलते हैं और यह सभी शैलें जो कालांतर में रूपांतरित भी हो जाती है। अवसादी अथवा आग्नेय शैलों पर अधिक ताप से या दाब पड़ने के कारण रूपांतरित शैल बनती है। उच्च ताप उच्च दाब जो है पूर्ववर्ती शैलों के रंग, कठोरता, गठन तथा खनिज संगठन में परिवर्तन कर देते हैं। जहाँ शैलों की गर्म द्रव्य मैग्मा के संपर्क में आते हैं वहाँ उनकी संरचना में परिवर्तन आ जाता है और इस परिवर्तन की प्रक्रिया को जो है रूपांतरण और या कायांतरण भी कहते हैं। इस प्रक्रिया द्वारा बनी शैलों के रूपांतरण शैल के नाम से भी जाना जाता है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है कि इस परिवर्तन प्रक्रिया को रूपांतरण और कायांतरण कहते हैं। किसकी रूपांतरण की? जहाँ शैल गर्म द्रविड़ मैग्मा के संपर्क में आती है और वहाँ उनके संरचना में परिवर्तन आ जाता है, तो इसी को हम जो है रूपांतरित शैल कहते हैं। भूपट्टी में मौजूद अत्यधिक जो है उष्मा के प्रभाव से अवसादी और अग्नेय शैलों की खनिज में जब रबों का जो है पुनर्निर्माण अथवा रूप में परिवर्तन होता है तो उसे हम तापीय रूपांतरण अथवा स्पर्शीय रूपांतरण कहते हैं। जब द्रव मैग्मा अथवा लावा शैलों के संपर्क में आता है तो शैलों के मूल रूप में परिवर्तन ला देता है और इसी प्रकार भारी दबाव के कारण शैलों में परिवर्तन देखने को मिलता है। दबाव के कारण हुए परिवर्तन को गणितीय और प्रादेशिक रूपांतरण भी कहते हैं। यानी दबाव के कारण हुए परिवर्तन को हम गतिक या प्रादेशिक रूपांतरण कहते हैं। स्लेट, नीस, शिस्ट और संगमरमर और हीरा रूपांतरण शैलों के कुछ उदाहरण के रूप में देखा जा सकता है। रूपांतरण शैल अपनी मूल शैली से जो है अधिक कठोर एवं मजबूत होती है, जो कि तालिका में भी हमने देखा था। कहते रूपांतरण शैलों और उनकी शैल शैलों को उदाहरण दिए हुए हैं और इस तालिका का अध्ययन से हम सब कुछ जान सकेंगे इस कौन से शैल जो है किस प्रकार से है। यहाँ पर आपके समक्ष जो है जो है एक मतलब शैल और इसकी रूपांतरित शैलों के रूप में यहाँ दर्शाया गया है। इसमें जो है चूना पत्थर शैलों के नाम है और शैलों के प्रकार और बनने वाली रूपांतरित शैल। देखिए चूना पत्थर जो है अवसादी शैल से जो प्रकार है और ये संगमरमर जो है बनते हैं इसमें। ये डोलोमाइट्स की बात करें तो अवसादी शैल है और संगमरमर ही इसमें जो रूपांतरित होती है। बलुआ पत्थर जो है अवसादी शैल है और इसमें क्वार्टजाइट बनते हैं। शैल अवसादी शैल और इसमें स्लेट के रूप में कन्वर्ट होती है।
उसके पश्चात स्लेट रूपांतरण शैल होती है जो कि फाइलिट्स के रूप में रूपांतरण होता है और कोयला जो होती है अवसादित शैल होता है जो कि हीरा के रूप में कन्वर्ट होता है। बात करें हम ग्रेनाइट की तो ये अग्नि शैल में कन्वर्ट होता है और इसे निश होती है। इसमें फाइलिट्स जो होती है रूपांतरित शैल होता है जिसमें हम शिष्ट के रूप में कन्वर्ट होता है। संसार में विभिन्न प्रकार के रूपांतरित शैल पाई जाती है। भारत में संगमरमर राजस्थान, बिहार, मध्य प्रदेश में काफ़ी मात्रा में मिलता है। हिमालय प्रदेश के कांगड़ा और कुमायूं क्षेत्र में विभिन्न रंगों के जो है स्लेट मिलती है, जो कि बहुत ज़रूरी बात है। यदि बात यहाँ पर हम करें कुछ फैक्ट जो हमने पढ़ा है उसमें जो है शॉर्ट पॉइंट के रूप में क्या हो सकता है, तो यही बात होती है कि रूपांतरित शैल की संरचना अवसादी, अग्नि और पूर्ववर्ती रूपांतरित शैलों पर जो है भारी दाब और जो है ताप के प्रभाव के कारण होता है। तापीय रूपांतरण वह प्रक्रिया है जिसमें भारी ताप के कारण शैलों में परिवर्तन हो जाता है। और गणितिक रूपांतरण शैल का वह बदला स्वरूप है जो पृथ्वी की हलचलों के समय भारी दबाव के कारण उत्पन्न होती है। तो ये तीनों फैक्ट जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी ज़रूरी है। यहाँ पर जो हमारा अत्यंत महत्वपूर्ण आया है बात की जो शैलों का आर्थिक महत्व, यानी जो हमारा रॉक होती है यानी चट्टानें होती है, उसका हमारे लिए आर्थिक महत्व क्या है। दोस्तों ये आपको जान के हैरानी होगी कि कहते हैं हमारा घर से लेकर जहाँ तक भी आप इस्तेमाल कुछ भी करते हो सब इन्हीं पत्थरों से बने होते हैं। और आजकल तो आपको पता भी हो है कि मार्बल का जो लोगों पर क्रेज चढ़ रखा है, इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है। और रॉक की इतनी महत्वपूर्ण जो है आर्थिक इम्पोर्टेंस है जिसका वर्णन करना संभव नहीं है, क्योंकि आज कल इतने कुछ बन रहे हैं, इतने कुछ हो रहे हैं, सब मार्बल से ही बन रहे हैं और लोग इसको जो है काफ़ी पसंद भी करते हैं। इवन कि अगर आप ज्वेलरी यूज़ करते हो, गहने यूज़ करते हो, डायमंड, सब इन सब चीज़ों में जो है रॉक का इस्तेमाल होती है। तो कई पर्पज़ से जो है रॉक हमारे लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है और ये आर्थिक तौर पे भी आजकल जो है लाखों के जो करोड़ों के जो होती है लेन देन वो रॉक के रिगार्डिंग ही होती है। तो आप समझ सकते हो कि हमारे लिए रॉक कितने इंपॉर्टेंट है, यानी ये जो शैले होते हैं कितना इंपॉर्टेंट है। और इसको बनना भी एक दिलचस्प कहानी है जिसके बारे में हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं। ठीक है, आने वाले समय में भी हम इसका चर्चा करेंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। अब हम देखते हैं कि शैलों का आर्थिक महत्व क्या हो सकता है। कहते हैं मनुष्य पृथ्वी तल पर विविध क्रियाकलाप लंबे समय से कर रहा है, यानी अगर हम मानव की हिस्ट्री देखें तो कहते हैं पाँच हजार साल पुराना है, उससे भी पुराना हो सकता है। ये तो हम जनरली है कुछ ग्रंथ के रिगार्डिंग बता देते हैं कि पाँच हज़ार साल पुराना है, लेकिन अगर देखा जाए तो मानव इतिहास बहुत ही पुराना है और समय और तकनीकी विकास के साथ वह शैलों और खनिजों का विविध उपयोग भी कर रहा है और ये ज़रूरी भी है। आपको चाहिए जितने पत्थर्स होते हैं, रॉक्स होते हैं, अगर आपको याद होगा तो पहले के समय में जो आदि मानव लोग हुआ करते थे, आपस में पत्थर के टकरा के जो है आग उत्पन्न किया करते थे। तो आप समझ सकते हो कि पत्थर का उपयोग उसमें कितना रहा होगा। और इवन की हथियार के तौर पे भी यूज़ करते थे, पत्थरों का भी उपयोग किया जाता है। और आ, अगर आप आधुनिक समय की बात करोगे तो आजकल अगर दंगा फसाद होता है तो लोग पत्थर उठा के एक दूसरे को मारते हैं। तो आप समझ सकते हो कि इसका यूज़ कितना होता है। तो ये बहुत बड़ी बात यहाँ आती है कि समय और तकनीकी विकास के साथ वह शैलों और खनिजों का विविध उपयोग हो रहा है। वैज्ञानिक और तकनीकी ज्ञान जैसे जैसे बढ़ता गया है वैसे वैसे मनुष्य की जो है सुख सुविधाओं के लिए शैलों और खनिजों की उपयोगिता भी बढ़ती गई है। शैलों के महत्व के संबंध में संक्षिप्त जानकारी हमें कुछ यहाँ प्राप्त है, जिसके बारे में आपको जानना अत्यंत महत्वपूर्ण रहेगा। तो चलिए देखते हैं हमारा जो इम्पोर्टेंट बात क्या है। सबसे पहले हम मृदा यानी मिट्टी, देखिए कहते हैं रॉक, चट्टान। आपको अगर फॉर्मेशन ऑफ सॉइल पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि कैसे होता है। इसके बारे में जो है हम अगले टॉपिक में चर्चा करेंगे, आगे करेंगे, जो कि रहेगा कि, कि सॉइल की फॉर्मेशन कैसे होती है। लेकिन थोड़ा सा बात मैं यहाँ बता ही दूंगा कि सॉइल देखिए बड़े बड़े पत्थर होते हैं और पत्थर जो होते हैं चटक चटक के जो टुकड़े होते हैं उससे जो है मिट्टियों का निर्माण होता है। तो सबसे पहले मृदा के रूप में अगर हम देखें तो पत्थरों का कितना उपयोग हो सकता है, तो कहते हैं मृदा शैलों से प्राप्त होती है और मृदा से जो है मानव के लिए भोजन भी मिलता है और इसके साथ विभिन्न कृषि उत्पादों में उद्योग धंधे के लिए कच्चा माल भी प्राप्त होता है। आप सोचिएगा कि मिट्टी से हमें क्या प्राप्त होता है, तो आपको पता होना चाहिए कि मिट्टी से ही सब कुछ हमें प्राप्त होती है। आप जो भोजन ग्रहण कर रहे हो, करते हो, वो सारे जो है मिट्टी में ही उपजती है और ये मिट्टी जो होती है बड़े बड़े पत्थरों के टूटे हुए ही पार्ट होते हैं। तो आप समझ सकते हो इसमें कितने मिनरल्स जो होते हैं मौजूद होते हैं, जो आपको शायद पहले इसके बारे में जानकारी भी नहीं थी। तभी तो कहता हूँ अगर आप समझिएगा तो यहाँ पर बहुत कुछ आपको प्राप्त भी होगा। उसके पश्चात हमारे समक्ष जो है इम्पोर्टेंट में है भवन निर्माणकारी सामग्री। देखिए भवन निर्माणकारी सामग्री, आप सोचिएगा कि भवन निर्माणकारी सामग्री जिसके बारे में पहले मैंने बता दिया था कि बड़े शैलों से प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से ये सारे के सारे जो होते हैं भवन निर्माण में प्रयोग किए जाते हैं। शैलों के सभी प्रकार के भवनों की सामग्री एकत्र भी होता है। ग्रेनाइट, नीस, बलुआ पत्थर, संगमरमर और स्लेट आदि का जो है मकान बनाने में भारी मात्रा में उपयोग किया जा रहा है। अगर आपको एग्जाम्पल पता भी होगा, याद भी होगा कि ताजमहल जो है सफ़ेद संगमरमर से बनाई गई थी और दिल्ली का जो लाल किला होगा वो जो होगा लाल पत्थर, बलुआई पत्थर से, लाल बलुआई पत्थर से बनाई गई थी। तो ये बहुत बड़ी बात थी। उस समय बड़े बड़े जो हमारे समक्ष था, जो ग्रेनाइट थी यानी संगमरमर थी, तो उसका जो है ताजमहल बनाने के लिए उपयोग किया गया था। और आज भी जो है ताल ताजमहल उसी प्रकार चमक रही है जैसे पहले के समय में चमकती थी। बेशकली आज हम कुछ गंदगी फैला के इसको गंदा कर दिए हैं, जिसका जो है भविष्य में इसका देखना पड़ेगा कि रिजल्ट क्या आता है, लेकिन फिर भी इम्पोर्टेंट है। कहते हैं इसी के निर्माण में जो है बहुत सारे पत्थरों का उपयोग किया गया है, जो सबसे बड़ा हमारे समक्ष साक्ष्य के रूप में है। दिल्ली और आगरा के लाल किला के तथा बलुआ पत्थर से बने हैं और भारत विदेश में भी स्लेट का उपयोग छतों के निर्माण में किया जा रहा है। आपने देखा होगा कि बहुत से विदेशों में भी और भारत में भी स्लेटों का निर्माण जो है प्रत्यक्ष रूप से हो रहा है।
उसके पश्चात हमारे समक्ष खनिज के स्रोत के रूप में, देखिए ये बहुत बड़ी बात आ जाती है कि आखिर पत्थरों का उपयोग जो खनिज के स्रोत के रूप में कैसे हो सकता है, लेकिन ऐसा है संभव। आपको पता होना चाहिए कि खनिज आधुनिक सभ्यताओं की आधारशिला है। आधुनिकता में हम तो चले गए हैं, लेकिन आधुनिकता में जो है खनिजों का बहुत ही बड़ा अपना महत्वपूर्ण स्थान है। कहते हैं धात्विक खनिजों में जो है मूल्यवान सोना, प्लेटिनियम, चांदी, तांबा से लेकर एल्युमिनियम और लोहा भी मिलता है और ये धात्विक खनिज विभिन्न प्रकार के शैलों में पाए जाते हैं। तो ये बहुत बड़ी बात है। कहते हैं पत्थर में ही आपको जो है मूल्यवान सोना हो, प्लेटिनियम्स हो, चांदी हो, तांबा हो, इन सभी चीज़ों का जो है खनिज जितने भी होते हैं सबके सब शैलों में ही निर्माण होते हैं और ये हमारे लिए जो है खजाना के रूप में होता है। तो शैलों का जो है, पत्थरों का, स्टोनों का इतना अधिक उपयोग शायद आपने कभी पढ़ा भी नहीं होगा, समझा भी नहीं होगा। अगला बात अगर हम देखें तो कच्चा माल के रूप में कहते हैं कई शैलों और खनिजों का उपयोग विभिन्न प्रकार के उद्योगों के लिए कच्चे माल के रूप में होता है। सीमेंट उद्योग, चूना भट्टी में कई प्रकार के शैलों और खनिजों का उपयोग तैयार माल प्राप्त करने के लिए किया जा रहा है। ग्रेनाइट का उपयोग सुरमा और पेंसिल निर्माण उद्योगों में किया जा रहा है। देखिए अब कितना इंपॉर्टेंट बात आ, बात आ गया कि जितने भी घरों का निर्माण होता है उसमें सीमेंट कितना इंपॉर्टेंट होता है और सीमेंट का उपयोग जो है निर्माण भी मिट्टियों से ही होती है, यानी स्टोन से ही होती है, चट्टानों से ही होती है। ठीक है, तो कितना इंपॉर्टेंट बात रहता है। अगर आप एक पेंसिल भी यूज़ कर रहे हो ना तो वो भी जो होता है ग्रेफाइट होता है और ग्रेफाइट जो होता है देखा स्टोन ही की तरह होता है। तो ये बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट है कि ग्रेफाइट जो है पेंसिलों में जो उपयोग होती है या सुरमा है, सभी का जो उपयोग है, इसका जो मेन उद्भव स्थान है वो पत्थर ही है, यानी रॉक ही है, शैलों से ही इसका निर्माण होती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात आती है। अगर आगे हम बात करें मूल्यवान पत्थर, यानी विभिन्न प्रकार की जो है रूपांतरित अथवा आग्नेय शैलों से प्राप्त होते हैं। हीरा बहुत ही मूल्यवान पत्थर है और इसका उपयोग जो है जवाहरात बनाने में होता है और यह एक रूपांतरित शैली है, शैल एक रूपांतरित शैली के अंतर्गत आता है। और इसी प्रकार दूसरे मूल्यवान पत्थर जैसे पन्ना हो गया, नीलम हो गया आदि हो आदि भी विभिन्न प्रकार के शैलों से ही प्राप्त होती है। अब देखिए यहाँ पर जो है बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि जिसको हम हीरा कहते हैं, जो बहुत ही मूल्यवान पत्थर के रूप में होता है। और देखिए इस पत्थर का कितना कीमत होता है इसका अंदाज़ा आप लगा सकते हो कि भारत जो जो कोहिनूर हीरा था वो अभी इंग्लैंड के पास है और इसी के लिए भारत जाना भी जाता था। लेकिन बेशकली अभी जो है अंग्रेजों ने अपने चाल चल के जो है अपने देशों में संरक्षित कर लिया है। अब हो सकता है कि आने वाले समय में भारत में भी वो दोबारा आ जाए, इसका कोई दो राय नहीं है। लेकिन आप समझ सकते हो कि इस इतने मूल्यवान जो है पत्थर ही होते हैं।
तो पत्थर कितना इंपॉर्टेंट माना जा सकता है ये आप समझ सकते हो। और इसका जो है मुख्य धारा जो होती है जहाँ से प्राप्त होती है वो रूपांतरित शैली से होती हैं, यानी जो रूपांतरित शैल होते हैं, रूपांतरित चट्टान होते हैं, उससे जो है हीरा प्राप्त होती है। और साथ में जो है हीरा प्राप्त के साथ वो वहाँ पर पन्ना भी आपको मिलेगा, नीलम भी मिलेगा। तो ये सारे के सारे जो होते हैं रूपांतरित शैलों से ही हमें प्राप्त होती है, ठीक है, या आग्नेय शैलों से, क्योंकि ये जो होते हैं बहुत उच्च तापमान पर जो है इसका निर्माण होता है। जैसे आपने देखा भी होगा कि कोयला एक खनिज होता है जो कि पत्थर के रूप में होता है, ठीक है, वहाँ पर जो है सोने का भी निर्माण होता है और वहाँ पर आप हीरो का भी निर्माण होता है, क्योंकि कार्बन कार्बन आपस में बॉन्डिंग करते हैं तब इन चीज़ों का निर्माण होता है और इनके निर्माण में लाखों साल लगते हैं। तो ये बहुत बड़ी बात जो है यहाँ इंपॉर्टेंट है हमारा भौगोलिक के अंतर्गत। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है ईंधन के रूप में। आप कंफ्यूज हो जाओगे ईंधन के रूप में। जैसे मैंने अभी बात किया कि कोयला, देखिए कोयला भी जो है हमारा एक पत्थर का ही रूप होता है। अगर आपने कोयला देखा होगा तो बहुत कठोर होता है और इसको हथौड़े से तोड़ के जो है हम अग्नि के रूप में यूज़ करते हैं। तो ये जो है एक तरह का पत्थर ही होता है, एक तरह का शैली होती है, यानी ईंधन, कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस महत्वपूर्ण खनिज ईंधन है, परंतु ऊर्जा, ऊर्जा भी ईंधन के रूप में हमें विभिन्न प्रकार के शैलों से ही मिलती है। आप कंफ्यूजन ये होगा कि पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस कैसे मिलते हैं। दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि ये जो पत्थर होते हैं, पत्थर के नीचे जो है बहुत साल पहले जीव जंतु मर गए थे, सड़ गए थे, दब गए थे और इनका रूपांतरण जो होता था जो है पेट्रोलियम के रूप में हो गया धीरे धीरे, ठीक है। और इस तरह से जो है उन्हीं चट्टानों ने में जो है इनका रिसाव हुआ और ये अब जाके जो है हम, क्योंकि हम साइंस के ज़माने में रह रहे हैं, साइंस आज बहुत तरक्की कर गया है, तो साइंस जो है इन चीज़ों को खोज बहुत आसानी से कर लेता है। और इसका उपयोग तो आप जानते ही होंगे कि पे-, कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस का इतना उपयोग हो गया है, कहते हैं इसके बिना तो हमारा जीवन संभव ही नहीं है। तो इतना इम्पोर्टेंट हमारे लिए रॉक हो सकता है, आपने कभी सोचा भी नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद आता है उर्वरक। अब देखिए, जैसे कि हमने पहला पॉइंट में यही बात किया था कि उर्वरक के रूप में, यानी मिट्टी में जो होते हैं पत्थरों से ही बने होते हैं मिट्टी, हमने विचार किया था, हमने चर्चा भी किया था। तो इसका उर्वरक में भी बहुत महत्वपूर्ण योगदान होता है। कैसे? देखिए, उर्वरक भी शैलों से प्राप्त किए जाते हैं, ठीक है। फास्फेट उर्वरक फेरेनाइट नामक खनिज से मिलता है। देखिए फास्फेट बहुत यूज यूजफुल होता है पर प्लांट के लिए। अब कहते हैं इन प्लांट्स के लिए जो उर्वरक होती है वह फास्फोराइट नामक खनिज से हमें प्राप्त होती है, यानी ये एक पत्थर होता है उससे हमें फास्फेट नामक उर्वरक प्राप्त होती है। संसार के कुछ भागों में फास्फोराइट खनिज अधिक मात्रा में पाया जाता है, तो इसीलिए जो है हर क्षेत्र में इसका डिस्ट्रीब्यूशन अधिक मात्रा में होता है। तो इस कारण से इसका इकोनॉमिकल इंपॉर्टेंट जो है काफ़ी बढ़ जाता है। अगर हम बात यहाँ पर करें एक फैक्ट, फैक्ट की, तो ये बात साफ यहाँ पर हो चुका है कि शैल और खनिज आर्थिक दृष्टि दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं और ये सभी प्रकार की धातु और मूल्यवान पत्थर और उद्योग के माल और ईंधन के स्रोत के रूप में होते हैं। ठीक है, तो आप अब ये नहीं कहिएगा कि हमें पता नहीं है कि रॉक का कितना इकोनॉमिकल वैल्यू है। यहाँ पर जो हमारे समक्ष आया है अत्यंत महत्वपूर्ण टॉपिक, अपक्षय क्या है। अब देखिए आप कंफ्यूज हो गए कि अपक्षय होती क्या है। दोस्तों ये WEATHERING कहते हैं इसको इंग्लिश में, तभी कहते हैं कुछ शब्द जो होते हैं हमें हिंदी में बहुत टफ लगते हैं और इंग्लिश में आसान होता है। अब देखिए यहाँ पर अपक्षय कहते हैं, अपक्षय क्या होता है? जनरली देखा जाए what is the weathering, weathering होता है। तो इसीलिए हमें दोनों लैंग्वेज ही जो है समझ होना चाहिए। कई बच्चे सोचते हैं कि आप इंग्लिश में सिंपली बता देते हो फिर हिंदी में समझाते हो। दोस्तों इंग्लिश और हिंदी के टर्म से जो है आप काफ़ी मजबूत हो गए। कई बार इंग्लिश में जो होती है आपको हिंदी के वर्ड इंग्लिश में जल्दी समझ में आ जाता है। कई बार एग्जाम में बच्चों ने जो है क्वेश्चन छोड़ देते हैं हिंदी वाले मीडियम के बच्चे, क्योंकि उनको इतना शुद्ध हिंदी दे रखे होते हैं कि वो समझ ही नहीं पाते हैं कि आखिर इसे कहते क्या है। लेकिन वही इंग्लिश के वर्ड देख लेते हैं, ये तो मुझे आता था क्वेश्चन, ये तो मैं कर नहीं पाया। तो ये गलतफहमी दूर करने के लिए ही Tripan study centre ने जो है हिंदी इंग्लिश दोनों में ही एक्सप्लेन करने का जो है मुहिम चलाया है। तो आप समझ सकते हो कि अपक्षय क्या है, यानी what is a weathering. तो WEATHERING क्या होती है? धरातलीय शैलों की जो है विघटन मुख्य रूप से मौसम के तत्व के प्रभाव के परिणाम स्वरूप होता है। आपने देखा होगा कि धरातलीय, धरातलीय मतलब धरती के शैलों का जो विघटन होती है, यानी विघटन होती टूटती है, ठीक है, मुख्य रूप से किसकी वजह से होता है दोस्तों? मौसम के प्रभाव के परिणाम स्वरूप होता है। आप सोचिएगा मौसम के प्रभाव के कारण कैसे होगा। मान लीजिए बहुत तेज धूप पड़ता है और कुछ समय के बाद बरसात हो जाती है, तो पत्थर क्या होगा? चटक जाएगा। चटकेगा कि नहीं? अगर आप ये एक्सपीरियंस, अगर एक्सपीरियंस भी आप लेना चाहते हो तो कोई पत्थर को इतना गर्म करो, उसको पानी में डाल दो, चटक जाएगा। ये जनरली होती है प्रोसीजर, ठीक है। तो यही बात यहाँ पर आता है कि धरातलीय शैलियों के विघटन मुख्य रूप से मौसम के तत्व के प्रभाव के परिणाम स्वरूप होता है। इसमें तापमान, वर्षा, पाला, कोहरा, वर्षा, बर्फ मौसम के प्रमुख तत्व होते हैं और इन्हीं के कारण जो है ये जो WEATHERING है जो ये बहुत काफ़ी प्रभावित करता है। यानी तापमान हो जाए, वर्षा, पाला, कोहरा, वर्षा, बर्फ मौसमी और प्रमुख तत्व है। धरातल के शरीर जैसे मौसम के तत्व के संपर्क में आते हैं वैसे ही उनका जो है अपक्षय आरंभ हो जाता है, यानी टूटना ये आरंभ कर देते हैं, WEATHERING होना स्टार्ट हो जाता है। अपक्षय एक स्थानीय प्रक्रिया है। देखिए WEATHERING जो है एक स्थानीय प्रक्रिया है और इसमें शैलों का विघटन और अपघटन मूल्य स्थान पर ही होता है। इसके लिए जरूरी बात तो सच्चाई है कि इसका एक जगह होगा, स्थान होगा जहाँ पर यह विघटन बहुत आसानी से हो जाएगा। हर जगह विघटन नहीं हो पाता है। विघटन तापमान में परिवर्तन और पाले के प्रभाव से होता है। जैसे मैंने भी बताया आपको कि तापमान में परिवर्तन होगा और फिर पाला पड़ेगा तो जनरल सी बात है कि चटक ही जाएगा और चटकेगा तो उसकी जो है अपक्षय होना संभव है। और इस प्रक्रिया में शैलें टुकड़े में बिखर जाती है, यानी जो शैलें होते हैं छोटे छोटे टुकड़ों में कन्वर्ट हो जाते हैं और ये ऊँचे बढ़ते हुए तापमान को सह नहीं पाते हैं और टूटना इनकी स्वाभाविक क्रिया बन जाती है।
ठीक है, आप भी देखते हो जब मौसम चेंज हो जाता है सडनली तो आप देखते हो कैसे बीमार पड़ जाती हो। तो जो है पत्थर भी, भी एक तरह से बीमार हो जाते हैं और टूट जाते हैं वो लोग। जैसे हम लोग भी क्या बीमार पड़ते हैं तो बिल्कुल थक से और कमज़ोर से पड़ जाते हैं। तो ये मौसम के कारण ही जो है ये अपक्षय होता है और ये शैलें जो होते हैं बहुत छोटे छोटे टुकड़ों में विभक्त हो जाते हैं। अपघटन की प्रक्रिया में शैलों के अंदर रासायनिक परिवर्तन भी देखने को मिलता है, यानी यहाँ पर रासायनिक परिवर्तन भी आपको दिखेगा। शैलों में विभिन्न प्रकार के खनिजों के कण एक दूसरे के साथ दृढ़ता से जुड़े हुए होते हैं, गुथे हुए होते हैं, लेकिन पानी में घुलकर कुछ खनिज कण अलग हो जाते हैं। कुछ खनिजों का जो है स्वरूप बदल भी जाता है, इसमें कोई दो राय नहीं। देखिए, देखा देखा ही होगा आपने कि बहुत से खनिज जो होते हैं टूट के जो है अलग अलग रूपों में बदल जाते हैं। प्रकृति में विघटन और अपघटन की प्रक्रिया साथ साथ चलती रहती है, यानी विघटन हो या अपघटन हो, ये तो प्रक्रिया साथ साथ चलती ही रहती है। तो इंसान के जीवन में भी जो है अब विघटन और अपघटन की प्रक्रिया होती ही रहती है। पक्षी पेड़ पौधों के जड़ों और जो है जीव जंतुओं के जो है बिल बनाने के कारण भी संभव होता है। अगर आप देखे देखते होंगे कि अपक्षय पेड़ पौधों के जड़ों और कुछ जीव जंतु के बिल बनाने के कारण भी होता है। आप समझिएगा कि यह कैसे होता है। तो दोस्तों आपको पता ही होगा कि पेड़ पौधे की जड़ें जो होती है बढ़ते हैं, आगे बढ़ते बढ़ते आगे निकल जाते हैं और वो क्या करते हैं, बड़े बड़े चट्टानों में भी समा जाते हैं। आपने देखा भी होगा अपने घर के आसपास कहीं भी देखा होगा कि आपके दीवारों में से जो होते हैं पेड़ पौधे उगाते हैं और ये पेड़ पौधे क्या करते हैं, आपके घरों के जो दीवार होता है उसको ईंटों को चटका देते हैं। तो आप समझ सकते हो कि ये बड़े बड़े पत्थरों को किस प्रकार जो चटकाते होंगे। तो यही बात यहाँ पर भी बताने की कोशिश किया गया है कि ये जो होते हैं, इनके जड़ें जो होते हैं बड़े बड़े चट्टानों को तोड़ देते हैं, अपक्षय कर देते हैं। उसी प्रकार जो है जो जीव जंतु होते हैं, छोटे छोटे जीव जंतु होते हैं, वो बिल बना देते हैं। आप सोचिएगा बिल चट्टानों में कैसे बन सकता है। दोस्तों यहाँ पर चट्टानों में बिल नहीं बनाते हैं, वो क्या करते हैं, चट्टानों के आसपास अपना घर बनाने की कोशिश करते हैं और वहाँ बिल बना देते हैं। और वही जब टेम्परेचर और वर्षा होती है तो ये पत्थर ढीला पड़ जाता है, वहाँ से लुढ़क लुढ़कने लगता है, यानी वो जो रोटेट करने लगेगा, गिरने लगेगा। और गिरने से क्या होता है, आपस में टकरा के ये छोटे छोटे जो है कणों में कन्वर्ट हो जाता है। तो इस तरह से जो है अपक्षीय हो जाता है। तो ये बहुत ही साधारण शब्दों में था कि ये बहुत ज़रूरी है कि पेड़ पौधों की जड़ों और जीव जंतुओं के बिल बनाने के कारण भी ऐसा होना संभव है। हमें यह बात सदैव ध्यान में रखनी चाहिए कि अपक्षीय पदार्थ अपने मूल स्थान पर ही पड़े रहते हैं, यानी कोई भी जो अगर चट्टान देखोगे तो अपने मूलीय स्थान पे होते हैं और वहाँ पर जब गतिविधियाँ होती है तो इस तरह से जो है वो विघटित हो जाते हैं। अपक्ष की प्रक्रिया में पदार्थों का परिवहन या स्थानांतरण शामिल नहीं होता है, यानी इसमें जो है कोई भी पदार्थ परिवहन या स्थानांतरण नहीं होता है, वो उसी जगह रहता है। कहते हैं जब वेदर के चेंजेस होते हैं तो ये जो होते हैं अपनी फॉर्मेशन करते हैं। यह बात अलग है कि गुरुत्वाकर्षण के कारण।
अपक्षय पदार्थ के रूप से नीचे की ओर ये खिसक जाते हैं, यानी गुरुत्वाकर्षण के कारण ऐसा संभव होता है जब वो नीचे की तरफ खिसक जाते हैं। यहाँ पर जो हमारे समक्ष अत्यंत महत्वपूर्ण टॉपिक आ गया है अपक्षय के प्रकार, यानी टाइप्स ऑफ Weathering. बहुत इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर आता है कि टाइप्स ऑफ Weathering यानी अपक्षय के प्रकार कौन-कौन से हो सकते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर अपक्षय के प्रकार जो हैं तीन तरह से दर्शाए गए हैं, भौतिक अपक्षय, रासायनिक अपक्षय और जैविक अपक्षय। इसका अर्थ यही हुआ ना, physical weatherings, chemical weathering and biotic weathering. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इसके विषय में हम चर्चा भी करेंगे, लेकिन हम सबसे पहले देखते हैं हमारा भौतिक अपक्षय यानी फिजिकल Weathering क्या है। यहाँ पर जैसे कि आ गया है भौतिक अपक्षय, तो देखिए भौतिक अपक्षय होती क्या है, थोड़ा ध्यान से समझने की कोशिश करना। जब शैल अपने संगठन में बिना किसी रासायनिक परिवर्तन के छोटे-छोटे टुकड़ों में टूट जाते हैं, इसे हम भौतिक अपक्षय कहते हैं। देखिए, जब शैल अपने संगठन में बिना किसी रासायनिक परिवर्तन के, बिना किसी रासायनिक परिवर्तन के छोटे-छोटे टुकड़ों में टूट जाते हैं, इसे हम भौतिक अपक्षय कहते हैं। और भौतिक अपक्षय अधिकतर शुष्क और ठंडी जलवायु वाले क्षेत्र में ही होता है। यानी अगर देखोगे तो फिजिकल Weathering जो होती है अधिकतर शुष्क और ठंडी जलवायु वाले क्षेत्रों में होता है। अब शुष्क का मतलब होता है जहाँ गर्म हो और सडनली ठंडा हो जाए। जैसे आपने राजस्थान भी देखा होगा, वहाँ पर जो होता है दिन जो होती है बहुत ही गर्म होती है, लेकिन नाइट देखोगे तो बिल्कुल चिल्ली होती है। तो इसमें जो है टेम्परेचर बदलती उतरती रहती है। बात करें यहाँ भौतिक अपक्षय विभिन्न प्रकार के क्षेत्रों में अलग-अलग ढंग से भी होता है और इसके कुछ उदाहरण जो है आपके समक्ष प्रस्तुत है। यहाँ पर जो हमारे समक्ष आ गया पिंड विच्छेदन। आखिर पिंड विच्छेदन होता क्या है? मैंने आपको पहले भी कहा था कि हिंदी के शब्द जो होते हैं बहुत कठिन होते हैं, तो आप कंफ्यूज हो जाइएगा कि पिंड विच्छेदन होती क्या है। अगर जनरली बात देखा जाए तो इसको जो है हम क्या कहते हैं, ब्लॉक डिसग्रेशन। ब्लॉक डिसग्रेशन इसे हम कहते हैं पिंड विच्छेदन हिंदी में। हम सभी जानते हैं कि गर्मी के कारण शैल फैलती है और सर्दियों के कारण सिकुड़ जाती है। ये जनरली बात है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट बात भी है कि अगर सर्दी पड़ती है तो कोई भी चीज़ जो है सर्दियों के कारण क्या होता है, सिकुड़ जाता है। यहाँ के हम लोग भी सिकुड़ जाते हैं और गर्मी रहता है तो हम लोग फैले हुए होते हैं। देखते हो हम लोग जैसे सर्दी पड़ता है हम लोग जो होता है हम कपड़ों के अंदर कैसे सिकुड़ से जाते हैं, लेकिन जैसे गर्मी होता है सारे कपड़े हम हटा देते हैं, ठीक है, हम एक दो कपड़े कपड़े ही रखते हैं। तो ये बातें जो होता है जीव जंतु पेड़ पौधे सब चीज़ के लिए भी ये बात मान्यता रखता है। तो इवन रॉक के लिए भी यही बात होता है कि गर्मी के कारण शैल जो होती है फैल जाती है, यानी चट्टानें जो होती है फैलती है, लेकिन जैसे सर्दी पड़ती है वो सिकुड़ सी जाती है। जब गर्म मर-, जो है मरुस्थलीय प्रदेशों में दिन में जब तापमान उच्च हो जाता है।
आपको शायद पता भी हो कि जो अगर आप राजस्थान के साइड जाओगे ना तो दिन में इतनी गर्मी पड़ती है कि आप बर्दाश्त नहीं कर सकते। लेकिन इसके विपरीत रात जो होती है बहुत ही ठंडी होती है, बहुत ही ठंडी होती है। तो आप समझ सकते हो कि पत्थरों के टूटने में जो है यहाँ पर कितना जो है हेल्प हो सकता है। दैनिक ताप जो है परिसर से अधिक होने के कारण शैल बार बार फैलते हैं और सिकुड़ते रहते हैं, और कोई चीज़ बार बार फैलेगा, बार बार सिकुड़ेगा तो इरिटेट नहीं हो जाएगा। आपको भी बार बार जो है वही बात बताऊं मैं तो आप इरिटेट नहीं हो जाओगे। तो इसके कारण क्या होता है कि ये सिकुड़ना और जो है फैलने, तो इसके उनके दरारें और जड़ें जो है चौड़े होते चले जाते हैं। अंततः शैल जो है छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाते हैं और इस प्रक्रिया को जो है हम पिंड विच्छेदन कहते हैं या ब्लॉक डिसइंटीग्रेशन कहते हैं। तो ये बहुत आसान है। अब चलिए देखते हैं डायग्राम में कैसे दर्शाया गया है। यहाँ पर अगर आप देखिएगा तो पिंड विच्छेदन यानी ब्लॉक डिसइंटीग्रेशन का जो है साफ एग्जाम्पल दिखाया गया है कि विच्छेदन के जो है निरंतर फैलने सिकुड़ने से शैलों के दरारें बढ़ते चले जाते हैं। यहाँ पर दरार आपको दिख रहा होगा, ये दरार जो है धीरे धीरे गर्मी के वजह से और सर्दी की वजह से जो है दरारें बढ़ती चली जाती है और एक समय ऐसा आता है जब ये टूट के गिर जाती है, छोटे छोटे टुकड़े में कन्वर्ट हो जाती है। तो ये बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है यहाँ पर फिजिकल जो है weathering का। उसके पश्चात हमारे समक्ष जो आया है दूसरा पॉइंट अपशल्कन। अपशल्कन का मतलब क्या होता है? अगर हम इंग्लिश में देखें तो इसका मतलब होता है एक्सफोलिएशन, ठीक है, एक्सफोलिएशन कहते हैं इसको, ठीक है। अगर इसकी बात हम देखें तो कहते हैं शैल सामान्यतः ताप की कुछ जो है कुछ कुल चालक होता है। आपको पता ही होगा कि जो रॉक होते हैं टेम्परेचर के कुल चालक होते हैं। कुल चालक का मतलब होता है कि इसका मतलब ये टेम्परेचर को सहते अधिक नहीं है, ठीक है। शैल सामान्य ताप के जो है कुल चालक होते हैं, इसलिए यहाँ पर बहुत सामान्य बात आता है कि ये जो होता है एक तरह का इंसुलेटर काम करता है, यानी कंडक्टर काम नहीं करता है, ठीक है, इंसुलेटर काम करता है। जैसे सामान्य ताप जो है इंसुलेटर होता है। अधिक गर्मी के कारण शैलों की बाहरी परतों में जल्दी फैल जाती है, यानी जैसे गर्मी पड़ती है फैल जाती है। जैसे हमने भी बात किया कि गर्म जो है गर्मियों में हर चीज़ जो है फैल जाती है, लेकिन भीतरी परतें गर्मी से लगभग अप्रभावित रहता है। लेकिन अगर आपको पता हो ऊपर बेशक ही गर्म पड़ता है, बट अं-, अंदर जो आधुनिक पार्ट होती है उसमें गर्मी इतना नहीं होती है, तो वो अप्रभावित रह जाता है। और बार बार फैलने और सिकुड़ने से शैलों की बाहरी परतें शैल के कुछ भाग से अलग भी हो जाते हैं, टूट जाता है। इस प्रक्रिया में शैलों की परतें प्याज के छिलके की तरह ही उतरने उतरती चली जाती है। आपने देखा भी होगा कि प्याज के छिलके जो होते हैं गर्मी के कारण उतरते चले जाते हैं। तो ये जनरली आपके समक्ष एग्जाम्पल है, जो घरों में भी, भी आप देख सकते हो। बिहार के जो है सिंह मूल भूल जिले में जो है डेलोराइट शैलों के जो है गोलाकार पिंड का निर्माण इसी प्रक्रिया के द्वारा भी हुआ है।
अगर बात करें हम महाबलीपुरम में जो है ग्रेनाइट के जो गुंबद, विशेष रूप से कृष्ण की लड्डू तथा जबलपुर के जो है पास मदन महल की पहाड़ियों ग्रेनाइट के गुंबद अल्पस्खलन के सबसे अच्छे उदाहरण है। यानी ये जो है एक्सीफोलिकेशन का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है कृष्ण का लड्डू, ठीक है, महाबलीपुरम में जो ग्रेनाइट गुंबद के पास बना हुआ है। और यहाँ पर जो है जबलपुर के पास ही बना हुआ है मदन महल, ठीक है, जहाँ पहाड़ियों ग्रेनाइट के गुंबद बनाया गया है, जो कि अपस्खलन के जो है सबसे अच्छा एग्जाम्पल के रूप में देख सकते हो। इसी प्रक्रिया का जो है यहाँ पर सबसे अच्छा एग्जाम्पल है डायग्राम के थ्रू कि शैलों की परतों का उतरना। देखिए अपस्खलन द्वारा चट्टानों की ऊपरी परत की जो है उतरना, टूटना। तो ऊपरी परत का टूटना, जैसे प्याज की तरह हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं कि प्याज के जैसे छिलके उतरते रहते हैं सूख सूख के, वैसे चट्टान भी सूख सूख के जो है प्याज के छिलके की तरह उतरते रहते हैं। तो ये जो है शैल परतों की उतरना, ये जो है इसको हम क्या कहते हैं, एक्सफोलिएशन कहते हैं, तो जो काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। उसके पश्चात हमारे समक्ष जो आता है तुषारी अपक्षय। तुषारी का मतलब होता है फोर्स्ड एक्शन, ठीक है दोस्तों, ये इंग्लिश में क्या कहते हैं इसको, फोर्स्ड एक्शन कहते हैं। बहुत ठंडे पर्वतीय प्रदेशों में शैलों की दरारें और जड़ों में जो है भरा जल बार बार जमता और पिघलता रहता है, बार बार जमता और पिघलता रहता है। इसे शैलों के टुकड़े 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 हो जाते हैं। ऐसा इसलिए होता है कि जब पानी बर्फ के रूप में जम जाता है तो उसका आयतन 10% बढ़ जाता है। और आपको पता ठंडे प्रदेशों में इस प्रक्रिया के द्वारा शैल छोटे टुकड़े और कणों में बिखर जाती है, जिसे हम तुषारी अपक्षय कहते हैं। इसका अर्थ हुआ कि अगर मान लीजिए जैसे कि मान एक पत्थर है, पत्थर में क्या हुआ, दरार पड़ गया, ठीक है, दरार पड़ गया और उसमें पानी भर गया, बरसात हुई पानी भर गया, लेकिन क्या हुआ, टेम्परेचर चेंज होने के कारण क्या हुआ, वही पानी जो है जम गया। आपको पता है कि पानी जो होता है लिक्विड फॉर्म में होता है तो उसका आयतन अधिक नहीं रहता, लेकिन जैसे वो जमता है उसकी आयतन थोड़ी बढ़ जाती है और थोड़ा सा बढ़ेगी, थोड़ा सा जो पत्थरों में आपस में दरार को जो है और बढ़ा देगी, और जैसे दरार बढ़ेगी वो क्या हो जाएगा, टूट जाएगा। तो इसी को हम फोर्स्ड एक्शन कहते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल में भी यहाँ दिखाया गया है, डायग्राम के थ्रू भी समझाने की कोशिश किया गया है। देखिए इस डायग्राम से आपको क्लियर हो जाएगा तो सारी अपक्षय के बारे में। यहाँ पहले डायग्राम आप जो दिख रहा है आपको, उसमें देखिए छोटा सा दरार पड़ा हुआ है, इसमें क्या भरा हुआ है, पानी भरा हुआ है। ये दो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, छोटा और एक बड़ा, दोनों में पानी भरा हुआ है। लेकिन जैसे ये जीरो सेल्सियस तापमान पर पड़ गया तो ये बर्फ के रूप में कन्वर्ट हो गया, और जैसे बर्फ के रूप में कन्वर्ट हुआ ये दरारें और फटने लग गई, और फटने से क्या हुआ, चट्टान धराशायी हो गया, और धराशायी होकर क्या हो गया, ये छोटे-छोटे कणों में कन्वर्ट हो गया।
यहाँ पर जो हमारे समक्ष आया अत्यंत महत्वपूर्ण इन्हीं बातों का जो एक समरी टाइप है, जिसको आपको समझ लेना चाहिए कि हमने अभी तक हमने क्या-क्या समझने की कोशिश किया है। देखिए, संगठन में रासायनिक परिवर्तन के बिना शैलों का छोटे-छोटे टुकड़ों में टूटना ही भौतिक अपक्षय कहलाता है। ठीक है, उसके बाद है शैलों के जल्दी जल्दी फैलने और सिकुड़ने से उनमें जो जोड़ और दरारें पड़ जाती है, परिणाम स्वरूप छोटे छोटे जो है पिंडों में टूट जाती है। यह प्रक्रिया पिंड विच्छेदन कहलाती है, यानी इसे हम क्या कहते हैं, पिंड विच्छेदन कहलाता है, यानी ब्लॉक डिसइंटीग्रेशन कहलाता है। अपक्षय की वह प्रक्रिया जिसमें तापमान की विभिन्नता के कारण शैलों की बाहरी परत प्याज के छिलके की तरह उतर जाती है, अपशकल कहलाता है, यानी हम इसको एक्सोफोलेशन कहते हैं। लास्ट जो हमारा था, बहुत ठंडे प्रदेश में दरारें और जड़ों में भर भरे जल के जमने से उसका टूटना तुषार अपक्षय कहलाता है, यानी फॉरेस्ट एक्शन कहलाता है, जो कि यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट भी रखता है। यहाँ पर जो हम अत्यंत महत्वपूर्ण टॉपिक कर रहे हैं WEATHERING, यानी अपक्षय के विषय में चर्चा कर रहे हैं, जिसका जो है हम टाइप्स के विषय में चर्चा कर रहे हैं, जिसका दूसरा टाइप जो हमारे समक्ष आया है वो है रासायनिक अपक्षय, यानी फिजिकल जो अपक्षय था, यानी जो कह सकते हो आप भौतिकी जो थी, उसके बाद जो है रासायनिक अपक्षय आया है। अब रासायनिक अपक्षय के विषय में जो है विस्तार पर जानना हमारे लिए जरूरी है, क्योंकि केमिकल WEATHERING किस प्रकार होती है तो ये भी आप लोग को लिए जानना जरूरी है, क्योंकि अगर आप ये नहीं जानिएगा तो ये अधूरा रह जाएगा। कहते हैं रासायनिक अपक्षय में क्या होता है, रासायनिक क्रियाओं द्वारा नए यौगिक के बनने या नए तत्व के निर्माण के कारण शैलों में होने वाले परिवर्तन को हम रासायनिक अपक्षय कहते हैं। यानी देखा जाए तो यौगिक के बनने, यानी देखिए जब रासायनिक प्रक्रिया होता है तो कोई नया यौगिक बनता है, वो जनरली सी बात है, और इस निर्माण के कारण जो शैलों में जो परिवर्तन देखने को मिलता है उसी को हम क्या कहते हैं, रासायनिक अपक्षय, यानी केमिकल WEATHERING। कहते हैं जल, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड रासायनिक अपक्षय के प्रमुख कारक होते हैं, यानी जल, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड कोई भी रासायनिक अपक्षय के प्रमुख कारण के रूप में देखा जा सकता है। उच्च तापमान और अधिक आर्द्र वाले क्षेत्रों में रासायनिक अपक्षय अधिक तीव्रता से होती है। हमने पहले भी फिजिक्स में भी जो फिजिकल WEATHERING हमने किया था उसमें हम इसी बात पर चर्चा भी किए थे कि जो फिजिकली जो चेंज होती है उच्च तापमान और अधिक आर्द्रता के कारण भी रासायनिक अपक्षय होता है और फिजिकल अपक्षय होने के भी कारण बनता है। कहते हैं कि बात यहाँ पर आ जाता है कि रासायनिक प्रक्रियाओं द्वारा जल और वायुमंडलीय जो है गैसों का मदद से जो शैलों के अपघटन को जो है रासायनिक अपघटन भी कहते हैं। ये बहुत आसान वर्ड है कि रासायनिक प्रक्रिया द्वारा जल और वायुमंडलीय गैसों के मदद से शैलों का जो अपघटन होता है उसे रासायनिक अपक्षय कहते हैं। अब यहाँ बात रह गया कि रासायनिक रासायनिक अपक्षय के मुख्य रूप में चार प्रक्रियाओं में होती है। चलिए देखते हैं चार प्रक्रिया कौन कौन सी है।
सबसे पहले हमारे समक्ष पहला पॉइंट यही आता है ऑक्सीकरण। देखिए, ऑक्सीकरण केमिकल प्रोसेसिंग के अंतर्गत है, यानी इस प्रक्रिया में वायुमंडलीय ऑक्सीजन की शैलों पर होने वाली प्रक्रिया को जो है ऑक्साइड के बनने की जो है ऑक्सीकरण कहते हैं। यानी कोई भी शैल होती है ना, पत्थर चट्टान होती है, तो उसमें ऑक्साइड बन जाती है और ऑक्साइड बनने को क्या कहते हैं, ऑक्सीकरण के रूप में कन्वर्ट हो जाता है। और इस प्रक्रिया का सबसे अधिक प्रभाव लोह खनिज पर देखा जा सकता है। अर्धवायु में विद्यमान ऑक्सीजन शैलों के लोहे के कणों को सबसे अधिक प्रभावित करती है। जैसे आपको पता ही है कि कोई भी लोहा के पदार्थ को अगर बाहर आप छोड़ देते हो तो उसमें बहुत जल्दी जंग लग जाता है, क्योंकि वो नमी के साथ बहुत जल्दी रिएक्शन कर लेता है। तो ये पत्थरों पर भी यही प्रक्रिया होती है। अर्धवायु में विद्यमान ऑक्सीजन शैलों के लोहे कणों को सबसे अधिक प्रभावित करता है और इसे लोहे के पीले या लाल ऑक्साइड बन जाते हैं, यानी उस पर जंग लग जाता है, जिसके बारे में आपको पता भी होगा। इसे लोहे पर जंग लगना कहते हैं और कालांतर में ये जंग शैल को पूरी तरह से अपघटित कर देता है। आपने सुना भी होगा कि जंग लगने के कारण बड़े-बड़े जो महल है वो भी धराशायी हो जाते हैं और जो है कहते हैं बड़े-बड़े पुल हो कुछ भी हो, वो जो होते हैं जंग लगने के कारण जो है बिल्कुल ख़राब से टूट भी जाते हैं। तो आप समझ सकते हो कि वायु जो है ऑक्सीकरण जो है कितना महत्वपूर्ण होता है किसी भी चीज़ को विघटन करने के लिए। तो कहते हैं ये बहुत भी इंपॉर्टेंट बात था और बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रक्रिया थी। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है कार्बोनेटीकरण। देखिए कार्बोनेटीकरण क्या है, इस प्रक्रिया से जो है विभिन्न प्रकार के कार्बोनेट बनते हैं और इनमें से कुछ पानी में घुलनशील भी होते हैं। उदाहरण के लिए जब कार्बन डाइऑक्साइड युक्त वर्षा का जल चूने की प्रवेश शैलों के होकर गुजरता है तो इस शैलों के जोड़े जो है कार्बनिक अम्ल की प्रक्रिया से काफ़ी चौड़ी हो जाती है और ये जो है धीरे धीरे इन जोड़ों की जो है चौड़ाई बढ़ती चली जाती है और ये चूना पानी में घुल कर बह जाती है और शैलों के इस प्रकार जो भटन को जो है जो है कार्बोनेटीकरण कहते हैं। देखिए बहुत ज़रूरी बात यहाँ आया है कि ये धीरे धीरे चौड़ी होती चली जाती है और चौड़ी होने की वजह से क्या होता है, धीरे धीरे चौड़ाई बढ़ने की वजह से क्या होता है, ये दरारें बन जाती है और दरारें बनने से आप समझ सकते हो कि ये टूट जाती है। तो इसी को जो है हम कार्बोनेटीकरण अभिक्रिया कहते हैं और इसे सेल का जो है विघटित होना संभव होता है। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है जल योजन। देखिए जल योजन क्या है, इस प्रक्रिया से शैलो खनिज में जल अवशोषित हो जाते हैं, यानी जल जो है अब्जॉर्ब कर लेते हैं, ठीक है, और जल के अवशोषण से शैलों का आयतन बढ़ जाता है। जनरली सी बात है, कोई पत्थर है अगर वो सिंपल है तो उसमें क्या है भार नहीं होगा, लेकिन जैसे वो पानी पी लेता है तो उसकी भार बढ़ जाती है, ये आपने देखा भी होगा। कहते हैं आयतन बढ़ जाता है, इसकी कणों की आकृति भी बदल जाती है। और उदाहरण के लिए जल योजन के द्वारा जो है पेलस्पार नाम के खनिज कोलिन्स मुद्रा मृदा में बदल जाता है। कहते हैं जबलपुर के निकट जो है विंध्याचल की पहाड़ी पर क्लोन मुद्रा का जो है निर्माण इसी प्रक्रिया द्वारा ही होता है। कहते हैं जल योजन योजन भी जो होते हैं बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि जल की देखिए कोई भी चीज़ को में अगर जल बढ़ जाएगा तो जनरल सी बात है उसकी आयतन बढ़ जाएगी, और जब आयतन बढ़ेगी तो उसका टूटना जो है संभव हो जाता है, क्योंकि ये आसानी से टूट जाता है।
उसके पश्चात हमारा रासायनिक अपघट्य के जो है लास्ट टॉपिक है घोलन, यानी जो है सोल्यूशन। देखिए, इस प्रक्रिया में कुछ खनिज पानी में घुल जाते हैं और वह पानी में घुल कर बह भी जाते हैं और सेंधिया नमक और जो है जिप्सम इसी प्रक्रिया द्वारा बहा लिए जाते हैं और इससे भी जो होता है काफ़ी रॉक को जो है काफ़ी प्रभावित होता है। बात यहाँ करें एक इंपॉर्टेंट बात की तो रासायनिक अपक्षय में ऑक्सीकरण, कार्बोनेटीकरण, जलयोजन और जो है घोलन की प्रक्रिया शामिल होती है। यानी इन्हीं चार प्रक्रियाओं के अंतर्गत जो है रासायनिक अपक्षय घूमता और इन्हीं कारण जो है सारे संभव भी हो पाता है। यहाँ पर जो हमारे समक्ष आया है जैव अपघट्य। देखिए, जैव अपघट्य वनस्पति, जीव, जंतु और मनुष्य के द्वारा होता है। यहाँ पर जो जैविक अपक्षय आया है अत्यंत महत्वपूर्ण है, क्योंकि देखिए जैविक अपक्षय के अंतर्गत आपने देखा ही होगा कि पेड़ पौधे का अपना रोल होता है, ठीक है, यहाँ पर जंतुओं का अपना रोल होता है और इंसानों का अपना रोल होता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है और बात भी रहती है क्योंकि इन सब चीज़ों का अपनी एक भूमिका है। यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट हमारा आता है वनस्पति यानी पेड़ पौधे। कहते हैं पेड़ पौधे के द्वारा शैलों में भौतिक और रासायनिक दोनों ही प्रक्रिया का अपक्षय होता है। पेड़ पौधे की जड़ें शैलों के जड़ों में घुस जाती है और समय के साथ जड़ें लंबी और मोटी होती चली जाती है और इस तरह शैलों के जोड़े पर जो उनका दबाव निरंतर बढ़ता ही चला जाता है और अंततः वह टूट कर छोटे छोटे टुकड़ों में बिखर जाते हैं। आपने देखा होगा कि बड़े बड़े बिल्डिंग होते हैं, वहाँ पर पेड़ पौधे उग जाते हैं और उन पेड़ पौधे क्या करते हैं, बड़े बड़े बिल्डिंग को जो है दरारें डाल देती है। तो ये सब कारण इसी से होता है, क्योंकि जैसे धीरे धीरे जड़ें जो होती है अपना जो है ग्रोथ करेगी तो दरारें डालना संभव है। ये आप अपने आसपास कहीं भी देख सकते हो, घर जो पुराने होंगे उनमें जो होगा कोई पेड़ पौधे जरूर निकले हुए होंगे और उस पेड़ पौधे के कारण क्या होगा, पूरे ईंट में जो है दरारें पड़ गई होगी। तो इसी प्रकार जो है यहाँ पर वनस्पति जो है इस तरह के शैलों को जो है बिखरने में अपना अत्यंत महत्वपूर्ण योगदान देती है। जैसे कि यहाँ पर जो है पिक्चर भी शो किया गया है। देखिए, जिस बात को मैं अभी चर्चा कर रहा था कि दीवारों में जो है कोई पेड़ पौधे उग जाते हैं, यहाँ पर भी दीवार बनाई गई है, पेड़ पौधे उगे हुए हैं और इनके जड़ें जो है धीरे धीरे उसमें दरार डाल रही है, ठीक है, यानी वृक्षों की जड़ें दरारें को चौड़ी करती चली जा रही है और जैसे जैसे वो उसकी जड़ें बढ़ती है उनकी दरारें जो है फैलती चली जाती है। तो अंत में क्या होगा, दरारें जो है टूट टूट के टुकड़े टुकड़े हो जाएँगे। तो इस तरह से जो है यहाँ पर वनस्पति की जो है शैलों पर काफ़ी प्रभाव डालते हैं। उसके पश्चात हमारे समक्ष है जीव जंतु यानी एनिमल कैसे करते हैं। देखिए, बिल बनाकर रहने वाले जीव जैसे केचुआ, चूहे, खरगोश, दीमक, चींटियां शैलों के जो है तोड़ फोड़ते रहते हैं। विघटित शैलों को आसानी से अब अपरिधित हो जाती है और पवनें इन्हें जो है उड़ाकर ले भी जाती है।
जानवरों के खुरों से जो है मिट्टी उखड़ जाती है और इससे मृदा अपरदन की तेजी हो जाती है। केचुआ और दीमक का कार्य विशेष रूप से महत्वपूर्ण होता है। वैज्ञानिक के अनुसार एक एकड़ भूमि में डेढ़ लाख केचुआ हो सकते हैं और ये एक वर्ष में जो है 10 से 15 टन शैलों को जो है उपजाऊ मृदा में बदल कर धरातल पर ला सकते हैं। देखिए, केचुआ जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल निभाता है, क्योंकि ये जो होती है मिट इंपॉर्टेंट मिट्टी को जो है ऊपर लेके आती है और कहते हैं मिट्टी को जो उपजाऊ देने में जो है इन जो है कीड़े मकोड़े का जो है अपना अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान होता है। चाहे चूहा भी देखिए खोद देता है तो वो क्या हो जाता है, वहाँ पर मिट्टी ढीला पड़ जाता है और किसी का कारण बस कोई पत्थर होगा तो लुढ़क जाएगा, टूट जाएगा। ठीक है, केचुआ का भी अपना स्थान होता है, खरगोश, दीमक, ये सारे के सारे जो होते हैं इस तरह के जो है उपजाऊ मिट्टी बदलने में काफ़ी इंपॉर्टेंट भूमिका अदा करते हैं और इस बात को साइंस ने भी माना है। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है मनुष्य। देखिए, विभिन्न प्रकार के शैलों के अपक्षय मनुष्य का बहुत बड़ा हाथ है। आपको तो पता ही होगा कि कुछ हो चाहे ना हो, मनुष्य ने तो हर चीज़ को जो है तहस नहस कर दिया है। कृषि भवन, सड़क निर्माण जैसे अनेक क्रियाकलापों के द्वारा मनुष्य ने शैलों की काफ़ी तोड़फोड़ करता है और मनुष्य की खनन प्रक्रिया के द्वारा शैल कमजोर होकर ढीले पड़ते चले जा रहे हैं और अंततः ये टूट फूट जाते हैं, क्योंकि इंसानों की इतनी गतिविधियाँ होती है तो टूटना तो शैलों का टूटना जो है एक स्वाभाविक बात है। अगर हम बात करें यहाँ पर एक फैक्ट की तो कहते हैं पेड़ पौधे, जीव जंतु और मनुष्य जैसे जैविक कारक और भौतिक और रासायनिक दोनों ही जो है प्रकार अपक्षय के सबसे बड़े कारण बनते हैं। यहाँ पर जो हमारे समक्ष है अपक्षय और मृदा। देखिए, अपक्षय जिसके विषय में हम बहुत विस्तार पर चर्चा भी किए हैं, कहते हैं अपक्षय की प्रक्रियाओं के विषय में पढ़कर हम यह जान गए हैं अब कि इनके द्वारा विभिन्न प्रकार की जो है स्थलकृति का निर्माण होती है। मृदा निर्माण में पक्ष की भूमिका जो है अत्यंत महत्वपूर्ण रहती है और मृदा कृषि का आधार है। ठीक है, कहते हैं अगर मिट्टी अच्छी होती है तो कृषि भी बहुत अच्छी होती है, इसलिए किसानों के लिए मिट्टी उपजाऊ होना कहते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है। कृषि से सारे संसार को भोजन मिलता है और कृषि ही जो है हमारा देश भी आश्रित है। कहते हैं अगर बात देखा जाए यहाँ पर भौतिक अपक्षय जो है धरातलीय शैलों को विघटित करते हैं, यानी भौतिक अपक्षय जो होते हैं वह धरातलीय शैलों को विघटित करके उन्हें जो है बारीक चूरों में बदल देते हैं और जल इन छोटे छोटे शैल कणों को जो है परतों के रूप में जो है बिछा देता है। जैविक अपक्षय से ह्यूमस बनती है। ह्यूमस जो होती है बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है कृषि करने के लिए और ये जैव पदार्थ पेड़ पौधों और जीव जंतुओं को क्रियाकलापों से बनाता है, जो जो है मृदा के निर्माण में सहायता भी करता है। अपक्ष की विभिन्न विभिन्न क्रियाकलापों के द्वारा विभिन्न विभिन्न रंग और गुणों वाले मिट्टी जो मृदाओं का निर्माण होता है। तभी देखते हो कि भारत में डिफरेंट एरिया में डिफरेंट तरह के जो है शैल पाया जाता है, यानी मिट्टियाँ मिलती है। तो ये बहुत बड़ी विशेषता जो है इनकी चट्टानों के कारण ही संभव हो पाया है।
शैलों के विघटन के अलावा अपक्षय का मृदा निर्माण में महत्वपूर्ण योगदान रहता है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट भी रहता है। यहाँ पर जो अत्यंत महत्वपूर्ण हमारा टॉपिक आया है ग्रेडेशन, जिसका अर्थ होता है तल संतुलन। देखिए तल संतुलन मतलब जो सरफेस है उसको हम कैसे जो है बैलेंस बना सकते हैं। आपको पता है कि जो मिट्टी के कटाव जो होती है पानी नदी द्वारा जो है बाहर ले जाती है, लेकिन क्या अब क्या वहाँ पर वैसे ही कि वैसे ही रहेगा क्षेत्र? तो ऐसा नहीं है। कहते हैं नेचर ने हर चीज़ों को जो है बहुत बैलेंस किया है, तो इसीलिए जो हमारा यहाँ पर जो है तल संतुलन इसी बेस पे आधारित है। कहते हैं बाहरी शक्तियों भूमि के समतल बनाने के लिए निरंतर कार्य कर रही होती है, यानी बाहरी शक्तियाँ सदैव ही कार्य में लगे रहते हैं, चाहे इंसान जो मर्जी कर ले। ये शक्तियाँ अपरदन और निष्पेषण के बीच एक संतुलन की अवस्था स्थापित करने का सदैव ही प्रयत्न करती है। उपयोग शक्तियों की इस प्रक्रिया को हम तल संतुलन की प्रक्रिया कहते हैं। कहते हैं अगर नेचर में कोई भी चीज़ को अगर हम बर्बाद करते हैं तो नेचर स्वयं को ही अपने आप को सही करने के लिए हर संभव कोशिश करती है। जब वो सब कोशिश नाकामयाबी में कन्वर्ट हो जाती है तो वो कर, जो है दुनिया को ही पलट देती है। तो ऐसा ही यहाँ पर होता है कि कोई भी अगर जगह पर इरेजन हो रही है, मिट्टी की कटाव हो रही है, तो क्या वो गड्ढा के गड्ढा ही रहेगा? नहीं, वो फिर से जो है भरेगा। तो ये कौन करेगा? प्राकृतिक। कहते हैं प्राकृतिक स्वयं ही सब कुछ करने में पुण्य पुण्य सक्षम है। कहते हैं अगर तल संतुलन की प्रक्रिया में मुख्य जो भूमिका होती है वो नदियों की होती है, हिम नदियों की होती है, पवनों की होती है, समुद्री लहरें और भूमिगत जल और तल संतुलन के, के कारक है। यानी ये सारे के सारे जो है कारक है जिनकी बहुत ही महत्वपूर्ण यहाँ पर भूमिका होती है। ये कारक निरंतर अपक्षय, अपरदन और निष्पेषण करने में लगे रहते हैं, यानी हमेशा अपक्षय करते रहेंगे या आपका अपरदन करते रहेंगे या निक्षेपण करते रहेंगे, यानी weathering हो गया, इरेजन हो गया और इसको जो है डिप्रेशन करते रहते हैं। धरातल के ऊंचे भागों को जो है घीस कर जो है नीचा करने का काम अपरदन करती है, यानी जो अगर ऊंचा भाग है तो उसको जो है घीस घीस के जो है पानी की बहाव को तेज ले जा के जो है अपरदन करने का काम जो है अपरदन करती है। और तल संतुलन के जो है बाहरी कारक अपरदित पदार्थ को ले जाकर गड्ढे नीचे स्थान में भरते रहते हैं। यानी संतुलन तल जो होती है, आपने देखा होगा कि कहीं गड्ढा हो जाता है तो पानी जो है बहाव कर जो है उस गड्ढे को भरने की कोशिश करती है। कोई गड्ढा होता है और धीरे धीरे देखिए कि वह गड्ढा जो है समय के साथ थोड़ा सा ऊंचा उठता चला जाता है, यानी प्राकृतिक स्वयं ही अपना जो अगर घाव इंसानों ने दिया है तो उसको भरने की कोशिश करती है। तो देखा जाए इंसान के शरीर में भी ऐसा ही होता है, अगर मान लो कहीं चोट लग जाता है तो वहाँ पर क्या होता है कि कि जो जो होते हैं उस जगह आके जो है एंटीबॉडीज होते होते हैं, चाहे आरबीसी होते हैं, डब्ल्यूबीसी होते हैं, अपना बखूबी वहाँ पर कार्य करते हैं। तो अब यहाँ धरती पे भी ऐसा ही कार्य देखने को मिल रहा है। मान लीजिए कहीं किसी ने गड्ढा कर दिया है, ठीक है, कहीं तोड़ फोड़ कर दिया है, तो नेचर स्वयं ही अपने आप को जो है भरने की कोशिश करती है। तो ये मैं इसीलिए जो इंसान और धरती के साथ कंपेयर किया हूँ, क्योंकि हर चीज़ जो है एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई है।
धरातल किसी भाग को हम तभी लक्षण विहीन मैदान कहेंगे जब बाहरी शक्ति वहाँ अपरदन और निक्षेपण कार्य बंद कर देंगे, यानी वहाँ पर जो है अपरदन और निक्षेपण कार्य बंद हो जाएगी तभी जो है हम उसको मैदान कह सकते हैं। लेकिन ऐसा भाग कभी भी स्थायी नहीं होता है, क्योंकि बाहरी और आंतरिक दोनों ही प्रकार की शक्तियाँ कभी भी एक दूसरे के कार्य जो है पूरा नहीं होने देती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि कोई भी बाहरी और आंतरिक दोनों प्रकार की शक्तियाँ जो होती है ये पूरा कार्य करने देती नहीं है। मान लीजिए एक कारक ने क्या किया, किसी गड्ढे को भर दिया, लेकिन दूसरे कारक ने क्या किया, उसमें से जो मिट्टी होते हैं गाढ़ के रूप में वहाँ से निकल जाते हैं। तो यही कार्य बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये दोनों जो है एक दूसरे कार्य पूरा नहीं करने देते हैं। हम पढ़ चुके हैं कि आंतरिक शक्ति धरातल पर प्रमुख असल कृति का निर्माण करती है तथा बाहरी शक्ति उन्हें समतल करने में लगी रहती है। जो बाहरी शक्ति होती है वो हमेशा समतल करने के लिए कार्यरत होती है। तल संतुलन के कार्य को दो भागों में बांटा जा सकता है। तो चलिए देखते हैं कौन कौन से दो भाग हैं। पहला जो हमारे समक्ष आया है निम्नीकरण। देखिए निम्नीकरण जो कि बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको हम डी जो है ग्रेडेशन कहते हैं, यानी आप इंग्लिश में भी समझ सकते हो कि डी ग्रेडेशन इसको कहते हैं, यानी इसमें डी लगता है इसलिए निम्नीकरण इसको हिंदी में कहते हैं। अपरदन की प्रक्रिया के दौरान शैलों को जो है घीस कर, खुरोच कर और काट कर उनके मूल्य स्थान से हटा दिया जाता है। यानी निम्नीकरण का अर्थ ही होता है कि घीस दो या खुरच कर या काट कर उसके मूल स्थान से हटा दिया जाता है और इसे उच्च स्थान धीरे धीरे नीचे होते चले जाते हैं, यानी उच्च स्थान जो होती है धीरे धीरे ये नीचे होते चले जाते हैं और इस प्रक्रिया को निम्नीकरण कहते हैं। यानी धीरे धीरे जो है किसी भी ऊंचे स्थान को घिसने, खुरचने और काट कर जो है नीचा होना ही निम्नीकरण कहलाता है। निम्नीकरण में सबसे पहले तो अपक्षय का कार्य आता है, जिसमें घिसे हुए और खुरचे हुए शैल पदार्थ गुरुत्वाकर्षण शक्ति के नीचे की ओर खिसका देती है। यानी कोई भी चीज़ जो है गुरुत्वाकर्षण के कारण वो खिसकने की कोशिश करता है नीचे की तरफ। और दूसरे इसमें अपरदन का कार्य भी पूरा करता है, यानी इसमें अपरदन भी होता है। अपरदन का मतलब होता है इरेजन्स, ठीक है, यानी जो है कोई चीज़ को कटाव कटा, कटाव करना। इस प्रक्रिया में तल संतुलन में कोई कारक शैल्य पदार्थ को मूल्य स्थान से हटाकर ले जाता है और शैल पदार्थ को परिवहन गति की वृद्धि के साथ साथ अपरदन और परिवहन की क्षमता भी जो है बढ़ती चली जाती है, यानी समय के साथ अपरदन की शक्ति भी बढ़ती चली जाएगी। देखिए अगर कोई पत्थर है, मान लीजिए वहाँ पर पत्थर हट जाता है तो वहाँ की मिट्टी जो होती है ढीली पड़ जाएगी, और अगर बरसात होगी या हवा चलेगी तो वो मिट्टी का अपरदन होना स्वाभाविक बात है। तो इससे निम्नीकरण होता है, चाहे वो घिस कर हो, खुरच कर हो या काट कर हो। तो इन सभी क्रियाओं के द्वारा जो है निम्नीकरण की बातें आती है, जो कि हमारा पहला पॉइंट था।
उसके पश्चात दूसरी बात जो आती है अधिवृद्धि। अधिवृद्धि का अर्थ यही होता है एग्रीगेशन, यानी इसमें एजी का ही सिर्फ वर्ड का फर्क होता है और इसमें जो होता है डी होता है, इसमें एजी का होता है। ग्रेडेशन तो दोनों के साथ लगा हुआ है। कहते हैं निचले क्षेत्र या गड्ढे में अपरदित पदार्थों के जमा होने को निक्षेपण कहते हैं। यानी अगर मान लीजिए कोई गड्ढा हो गया है तो दोबारा से उस भर, उस क्षेत्र को भरने को हम ही निक्षेपण कहते हैं। और निक्षेपण तब शुरू होता है जब तल संतुलन के कारकों की जो है शक्ति घट जाती है, यानी जब तल संतुलन के कारकों की शक्ति घट जाती है तब निक्षेपण होता है, या उसके मार्ग में कोई अवरोध आ जाता है। यानी मान लीजिए कोई अवरोध आ जाता है तो ऑटोमेटिक जो है वहाँ पर कुछ भी प्रक्रिया नहीं होगी। परिणाम स्वरूप अपरदित पदार्थ गड्ढे में जमा हो जाते हैं और इससे नई असलकृत जो है असल कृति का निर्माण हो जाता है, यानी समतल क्षेत्र का निर्माण हो जाता है तथा पहले से विद्वान कृति का स्वरूप भी बदल जाता है। अगर इसी बात को हम एक डायग्रामेटिक के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं तो देखिए क्या है डायग्राम। देखिए यहाँ पर जो है तल संतुलन की प्रक्रिया को आप बहुत भली भांति समझ सकते हो। यहाँ पर जो और ऊंचे भाग अगर दिखाया गया है, दूसरा नीचे भाग है। ऊंचे भाग में आप देखिए कि यहाँ पर स्लैंटिंग लाइन के रूप में है। मान लीजिए अपर नीचा होना, यानी धीरे धीरे मिट्टी कटाव हो क्या हो रहा है, नीचे हो रहा है। और मान लीजिए दूसरा साइड गड्ढा था तो वो गड्ढा क्या होगा, इधर से मिट्टी कट कट के कट कट के क्या करेगा, इधर भर देगा। तो इससे क्या होगा, समतलन की स्थिति आ जाएगी। तो यही बात यहाँ समझाने की कोशिश किया गया है इसमें कि निम्नीकरण और निक्षेपण, यानी जो है यहाँ पर जो है डी डिग्रेशन अग्रेशन है, डी अग्रेशन है, और यहाँ पर जो है एज एग्रेशन है। तो इसी बात को यहाँ दर्शाया गया है कि एक जगह और मिट्टी की ऊंची परतों को जो कटाव होगी तो यही चीज़ जो है दूसरे जगह पर ये जो भरेगी। इसी को हम क्या कहते हैं, तल संतुलन की प्रक्रिया, यानी डिग्रेशन। ऊपर के चित्र को ध्यान से अगर आपने समझा होगा तो इसमें तल संतुलन की पूरी प्रक्रिया समझाई गई है, जो आपके समझ के लिए बहुत काफ़ी जरूरी था। इसी क्षेत्र में इस प्रक्रिया के दो अंगों निम्नीकरण और अधवृद्धि को भी समझाया गया है और इस चित्र में दिखाया भी गया है कि अपक्षय और अपरदन ऊंचे भागों को निरंतर नीचे कर रहे होते हैं। परिवहन की प्रक्रिया के द्वारा जो है अपरदित पदार्थों को मूल स्थान से हटाकर नीचे क्षेत्र में जमा किया जा सकता है। जैसे हमने चित्र में भी देखा था, निचले क्षेत्रों का तल जो है अपरदित पदार्थों के निक्षेपण से ऊंचा उठ रहा होता है। अंततः एक भाग का तल जो है चौरस या लगभग चौरस हो जाता है। तल संतुलन की प्रक्रिया किसी भी अकेले कारक के द्वारा पूरा नहीं किया जा सकता है। यह अलग बात है कि किसी क्षेत्र में या किसी समय जो है तल संतुलन का कोई एक कारक अधिक क्रियाशील हो सकता है। तो जनरली सी बात है, कभी-कभी कोई क्रिया जो है कभी फास्ट हो जाता है, कभी स्लो हो जाती है। अगर यही बात अगर हमने यहाँ पर जो पढ़ा है, अगर हम इसका निचोड़ जाने तो ये इसका समरी एक ही यही बात बताती है कि धरातल के चौरस होने की प्रक्रिया को हम जो है तल संतुलन कहते हैं, जो कि डेफिनेशन के रूप में है। इसमें दो तरह के होते हैं, निम्नीकरण और अधवृद्धि, दोनों की प्रक्रिया सम्मिलित होती है। अगर हम निम्नीकरण की बात करें तो निम्नीकरण जो होता है अपरदन के द्वारा धरातल घिसने की निम्नीकरण कहते हैं, यानी घिसना, खुरचना, ठीक है, उसे निम्नीकरण के अंतर्गत देखा जाता है।
अगर हम बात करें अर्धवृद्धि को, तो गड्ढे को भरकर ऊंचा करने की प्रक्रिया को हम अर्धवृद्धि कहते हैं। तो ये बातें आपको बिल्कुल ही समझ में आ गया होगा कि इसकी क्या प्रोसेसिंग है और क्या प्रक्रिया है। यहाँ पर जो हमारा अत्यंत महत्वपूर्ण टॉपिक आया है मृदा और इसका निर्माण। देखिए मिट्टी का निर्माण कैसे होता है, आपको पहले ही मैंने रॉक सेक्शन में बताया भी था कि मिट्टी का जो निर्माण होती है छोटे-छोटे रॉकों को टूटने के कारण होता है, लेकिन कई मायने में वो बात सत्य है और इसमें जो है यही बात को जो है उजागर और अच्छे से किया गया है। कहते हैं अगर मृदा निर्माण की प्रक्रिया को हम समझें तो मृदा जैव तथा अजैव पदार्थों का एक परिवर्तनशील और विकासशील परत जो है पतली परत होती है, यानी जैव अजैव दोनों तरह के जो है फैक्टर यहाँ पर कार्यभूत रहते हैं, जो जो है पृष्ठभूमि को ढके हुए होते हैं। ये वनस्पतिक आवरण को बनाए रखने में मदद करती है, यानी वनस्पति के लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट मिनरल्स जो है प्रोवाइड्स करते हैं। और इसमें विभिन्न परतें भी होती है जो मूल्य शैल में भौतिक, रासायनिक और जैविक अपक्षय की प्रक्रिया द्वारा बनाई जाती है। तो ये काफ़ी मायने में इंपॉर्टेंट बात रहता है कि ये जो है जो है शैल में भौतिक और रासायनिक और जैविक अपक्षय जो हमने पढ़ा था उसी के जो है weathering में आपने जाना भी था अपक्षय में कि हमने भौतिक, रासायनिक और जैविक अपक्षय के विषय में विस्तार पूर्वक जाना था। तो कई मायने में जो मिट्टी निर्माण में इसका जो है अत्यंत महत्वपूर्ण जो है विशेषता है। लेकिन इनके अगर बात करें हम इनके फैक्टरों की, यानी मृदा निर्माण के कारकों की, तो चलिए देखते हैं मृदा निर्माण के कारक कौन-कौन से हैं और इसका क्या महत्व रखता है मिट्टी के निर्माण में। देखा जाए तो मिट्टी के निर्माण के कारक के रूप में जो है मिट्टी निर्माण नियंत्रण करने वाले पांच कारक जो है मूल्य है। कहते हैं मूल शैल हो जाती है, ऊंचे बच्चे हो जा सकता है, समय हो जाती है और जलवायु और जैविक तत्व सम्मिलित होते हैं। यानी ये पांच जो है कारक बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है मिट्टी के निर्माण के कारक के फैक्टर के रूप में। पहले तीन कारक को जो है निष्क्रिय कारक, ठीक है, इसको हम क्या कहते हैं, एक्टिव, निष्क्रिय कारक कहते हैं, तथा अंतिम दो कारक को जो है क्रियाशील कारक के रूप में देखते हैं। देखिए यहाँ पर पासिव होगा निष्क्रिय कारण, क्योंकि निष्क्रिय का मतलब जो है एक्टिव नहीं होते हैं, ठीक है, और ये जो है क्रियाशील मतलब एक्टिव कहते हैं, क्रियाशील कारक होते हैं, यानी दो जो होंगे, होंगे क्रियाशील कारक होंगे। आधार आधारित शैल और जलवायु मृदा निर्माण के दो महत्वपूर्ण कारक है। देखिए आधारित शैल और जलवायु मृदा निर्माण के दो महत्वपूर्ण कारक है, क्योंकि ये अन्य कारकों को काफ़ी प्रभावित करने में सक्षम होते हैं। यदि बात हम करें पहले कारक की तो मूल शैल, देखिए मूल शैल जो होती है पहला कारक के रूप में है। कहते हैं मृदा अपने निचले स्थित विभिन्न खनिजों से युक्त शैल और मूल शैल जो है आठ पदार्थ से निर्मित होती है, यानी ये सारे पदार्थ जो होती है काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, जिससे ये जो है मिट्टी का निर्माण होता है। मूल शैल छोटे-छोटे जो है टुकड़ों में टूट जाती है। जैसे आपको पता है कि चट्टानें जो होती है जब उस पर जो है कंडीशन पड़ती है टेम्परेचर की और सर्दी की, तो ये छोटे छोटे टुकड़ों में कन्वर्ट हो जाती है तथा भौतिक, रासायनिक और जैविक प्रक्रिया द्वारा अपघटित हो जाती है। इसे मृदा के जैव खनिज कणों का निर्माण होता है और ये मूल शैल मृदा निर्माण में लगने वाले समय इसके रासायनिक संगठन, रंग, गठन, बनावट, खनिज अंश और उर्वरकता भी प्रभावित करता है। यानी कोई भी जो है टूटे हुए टुकड़े टुकड़े जो होती है कोई भी शैल या मिट्टी, ठीक है, उसमें हर तरह के जो है उचित मात्रा में विद्यमान रहना जो है अनिवार्य है। आगे आ जाता है हमारा उच्चवाच। देखिए उच्चवाच क्या है, किसी भी क्षेत्र की स्थलकृत मूल शैल पदार्थों को अपरदन की मात्रा तथा वहाँ बहने वाले जल की गति को प्रभावित करती है। यानी वहाँ पर अगर कोई जल बह, बह रहा है, अपरदन हो रहा है, तो उसको जो है उच्चवाच ये काफ़ी प्रभावित करती है। इस प्रकार जो मिट्टी निर्माण में सहायक प्रक्रिया प्रत्यक्ष अथवा प्रक्षेप रूप से उच्चवाच से प्रभावित होती है। और जो है तीव्र ढाल वाले क्षेत्र में जल तेजी से बहता है, ठीक है, अगर उच्च ढाल होगा तो ऊपर से अगर पानी बहाया जाए तो वो बहुत तेज़ी से बहता है। और इसके विपरीत मध्य ढालों पर जल की गति बहुत धीमी हो जाती है। ये आपने ही देखा होगा, अगर समतल है, थोड़ी ऊंचाई है तो जल वहाँ तक नहीं पहुँच पाता है, लेकिन अगर ऊंचाई हो, ऊपर से अगर जल गिरता है तो बहुत ही तेज़ी से गिरेगा। इसलिए तीव्र ढालों वाले क्षेत्र की भूमि पानी का रिसाव कम होता है, यानी पानी का रिसाव नहीं होगी, पानी डायरेक्ट आएगी, इसे मृदा निर्माण की प्रक्रिया बहुत धीमी हो जाती है। तीव्र ढालों पर अपरदन अधिक तेजी से होता है, इससे मृदा निर्माण में जो है बाधा पड़ती है। यही कारण है कि पर्वतीय क्षेत्र में पतली परत वाली कम उपजाऊ मृदा का निर्माण होता है, यानी मिट्टी का निर्माण होता है कहाँ पर, पर्वतीय क्षेत्र में। मैदानी क्षेत्र में पुण्य विकसित जो है उपजाऊ मृदा का निर्माण होता है। आपने देखा होगा कि पहाड़ियों क्षेत्र में जो होता है वहाँ पर कम मिट्टी मान पाए जाते हैं और पत्थर जो है कंकड़ काफ़ी मिले जाते हैं, तो वहाँ पर जो है काफ़ी उपजाऊ मिट्टी नहीं होती है। अगर हम देखें समतल क्षेत्र में तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है और काफ़ी जो है उपजाऊ क्षेत्र के रूप में देखा जा सकता है, जो कि इम्पोर्टेंट बात भी रहता है। ये समझने के लिए भी ज़रूरी है कि अगर पर्वतीय क्षेत्र पे देखें तो वहाँ पर जो है कम उपजाऊ मिट्टी मिलती है और मैदानी क्षेत्र में देखें तो वहाँ पर काफ़ी जो है उपजाऊ मिट्टी का निर्माण होती है और काफ़ी जो है खेतों के लिए भी उपयुक्त होती है। उसके पश्चात हमारे समक्ष है समय। देखिए समय एक ऐसा चीज़ है जो बीत जाता है और बीतने पे बहुत कुछ जो है छोड़ भी जाता है, इसलिए समय का हर एक बच्चों को कद्र करना चाहिए। जैसे आप अगर समय पे पढ़ाते पढ़ाई अच्छे से नहीं करोगे तो एग्ज़ाम को जो है अच्छे से आप टैक नहीं कर सकते। तो ये समय जो है हर चीज़ के लिए महत्वपूर्ण है, चाहे मिट्टी के निर्माण हो, चाहे किसी के व्यक्तित्व का निर्माण हो, तो समय के साथ चलने वाला बच्चा ही आगे जो है कामयाबी की जो है बुलंदी पे पहुँच जाता है। तो यही बात यहाँ पर मिट्टी निर्माण की प्रक्रिया में भी समय का जो है बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान रहता है।
मृदा का निर्माण बहुत धीरे धीरे होती है। पूर्ण रूप से विकसित मृदा का निर्माण तभी होता है जब भौतिक, रासायनिक और जैविक प्रक्रिया बहुत लंबे समय तक कार्य करती है। यानी आप सोचिएगा कि कोई मिट्टी का निर्माण ऐ हो जाएगा, ऐसा नहीं है। मिट्टी का निर्माण होने में काफ़ी समय लगती है, क्योंकि आपको पता है कभी धूप कभी ठंडा, ये इस तरह के टेम्परेचर जो है मेंटेन करना प्राकृतिक स्वयं करती है। हम इंसान तो नहीं है कि फटाक से उसको गर्मी दे दे, फटाक से उसको ठंडा कर दे। तो ये बड़े बड़े कार्य जो होते हैं बहुत धीमी समय में होता है। अगर मान लीजिए कोई पेड़ में से अगर कोई अंकुरण भी होना है उसके आसपास, तो वो भी धीमी प्रक्रिया होती है, तभी जाके जो है सेल जो है टूट जाएगी। तो ये सारी प्रक्रिया में काफ़ी समय लगता है, चाहे वो भौतिक हो, चाहे रासायनिक हो या जैविक प्रक्रिया हो, ये सारे जो है समय के अनुसार बहुत काफ़ी टाइम लेते हैं। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है जलवायु। देखिए, क्लाइमेट का भी अपना एक महत्वपूर्ण योगदान होता है मिट्टी निर्माण की प्रक्रिया में। कहते हैं मिट्टी निर्माण की प्रक्रिया में जलवायु सबसे अधिक महत्वपूर्ण कारक के रूप में देखा जा सकता है। जलवायु न केवल समय की लंबी अवधि में मूल्य शैल पदार्थों के कारण मृदा में जो है उत्पन्न अंतरों को कम करती है, अपुत मृदा में होने वाली जैविक प्रक्रियाओं को भी काफ़ी प्रभावित करती है। और इस कारण एक प्रकार की जलवायु वाले प्रदेशों में दो विभिन्न प्रकार के मूल्य शैल पदार्थों के द्वारा एक ही प्रकार की जो है मिट्टी का निर्माण भी करते हैं। अब देखिए कितना इंपॉर्टेंट बात आया है कि मृदा निर्माण की प्रक्रिया में जलवायु सबसे अधिक महत्वपूर्ण होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि ये जलवायु न केवल समय की लंबी अवधि में मूल शैल पदार्थों के कारण मृदा में उत्पन्न अंतरों के कम भी करती है, यानी मृदा में होने वाली जैविक प्रक्रियाओं को भी काफ़ी प्रभावित करती है। और इस कारण एक प्रकार की जलवायु वाले प्रदेशों में दो विभिन्न प्रकार के मूल शैल पदार्थ द्वारा एक ही प्रकार की जो है मिट्टी का निर्माण होना संभव होगी। इस निर्माण की प्रक्रिया को अगर हम एक उदाहरण के साथ समझना चाहेंगे तो यही बात आती है कि उदाहरण के लिए राजस्थान की शुष्क मरुस्थलीय जलवायु में बलुआ पत्थर और ग्रेनाइट एक ही प्रकार की बलुआई मृदा का निर्माण करते हैं। यानी अगर देखा जाए मरुस्थल स्थान जहाँ पर काफ़ी गर्मी पड़ती है और रात में उतना ही ठंडी पड़ती है, तो वहाँ पर देखा जाए तो बलुआ पत्थर और ग्रेनाइट एक ही प्रकार के जो है बलुआई मृदा का निर्माण करते हैं। और इसके विपरीत दो विभिन्न जलवायु प्रदेशों में एक ही प्रकार के मूल्य शैल पदार्थों के दो विभिन्न प्रकार की मृदाओं का विकसित होती है। अब देखिए कितना इंपॉर्टेंट बात आ गया कि इसके विपरीत अगर दो विभिन्न जलवायु प्रदेशों में, यानी वहाँ पर दो विभिन्न जलवायु है, तो एक ही प्रकार के मूल शैल पदार्थ जो होंगे दो विभिन्न प्रकार की मिट्टियों का विकास करेगी। उदाहरण के लिए रवेदार ग्रेनाइट शैल पदार्थों से जो है मानसूनी जलवायु प्रदेशों में जहाँ जो है लेटराइट मृदा का निर्माण हुआ है, वहीं अपद्र प्रदेशों में लेटराइटों के विभिन्न मृदाओं का निर्माण हुआ है। देखिए यहाँ पर दो कंडीशन बताई गई है, एक लेटराइट मिट्टी का निर्माण और एक अपद्रव प्रदेशों में लेटराइट मिट्टी का निर्माण। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात रह जाती है। अगर किसी प्रदेश में अपक्षय की प्रक्रिया, इसके प्रभाव तथा वनस्पति और जीवों के प्रकार का सीधा संबंध ऋतुओं के अनुसार बदल बदलते तापमान तथा इसके वितरण के वर्षण के साथ है, और इस प्रकार जलवायु मृदा निर्माण में एक महत्वपूर्ण भूमिका भी अदा कर सकता है।
अगर डायग्रामेटिक बात यहाँ समझा जाए तो बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। कहते हैं मृदा निर्माण के कारक, देखिए यहाँ पर कितना आसानी से समझाया गया है कि जलवायु है और जलवायु इसके जो है परिणाम से अपक्षय होते हैं या प्रभावित भी करती है। तो हम एक तरफ चलते हैं, पहले हम जिसके परिणाम स्वरूप अपक्षय होती है। अगर जलवायु की वजह अपक्षय होगी तो शैल होगा और शैल के निर्माण करती है और खनिज मृदाएं होगी और इसके लास्ट में जो है मिट्टी का निर्माण संभव होगा। दूसरी तरफ अगर हम देखें तो जो है जलवायु प्रभावित करती है किसको, वनस्पति को, जो नष्ट होकर निर्माण करती है मिट्टी को। आपने देखा होगा बड़े बड़े पेड़ पौधे जो होते हैं जंगलों में गिर जाते हैं और उसमें टर्माइट लग जाते हैं या दीमक लग जाते हैं और दीमक जो होते हैं खा खा के खा खा के जो है पेड़ों को मिट्टी में कन्वर्ट कर देते हैं। तो ये ह्यूमस के रूप में कार्य करते हैं और इससे मिट्टी को जो है काफ़ी मात्रा में जो है खनिज पदार्थ भी मिल जाता है, जिससे उनको किसी की ज़रूरत नहीं होती। आपने देखा होगा कि सदाबहार वन हो या कोई भी जो है वन हो, उसमें आपने देखा होगा कि इतने हरियाली क्यों होती है, वहाँ पर तो कोई खाद नहीं दी जाती है, कोई कुछ नहीं दी जाती है। तो कारण यही है कि प्राकृतिक स्वयं ही जो है किसी को खाद देती है, स्वयं ही सब कुछ करती है। वहाँ पर रेन भी होता है, वहाँ पर जो है उसको आगे बढ़ने के लिए खाद का निर्माण भी जाता है, यानी पेड़ पेड़ों के जो पत्ते झड़ जाते हैं वो सड़ गल जाते हैं और खाद में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो ह्यूमस के ह्यूमस के रूप में ये कार्य करते हैं। तो इस प्रकार जो है मिट्टी का निर्माण के कारक के रूप में पेड़ पौधा जो है और शैल कई मानने में इंपॉर्टेंट भूमिका अदा करते हैं। अब यही बात यहाँ पर आ गया कि वनस्पति तथा जीव का क्या भूमिका होता है मिट्टी के निर्माण में। देखिए, मूल शैल पदार्थों पर विकसित जो है मिट्टी का गुणवत्ता से वहाँ के पेड़ पौधे तथा जीव जंतुओं की सक्रिय भूमिका होती है। मृत पेड़ पौधे तथा जीव जंतुओं से मृदा का जैविक अंश बनता है, यानी इसे जैविक अंश बनते हैं। और अपघटन में जैविक प्रक्रियाओं के सहयोग से जैव पदार्थ ह्यूमस के रूप में बदल जाते हैं। ह्यूमस जो होती है मिट्टी को काफ़ी उपजाऊ बना देती है, यानी जो भी पेड़ पौधे के पत्ते होते हैं, उनकी टहनियाँ होती है, वो सड़ जाता है तो वो कई मानने में जो है इम्पोर्टेंट खाद के रूप में पौधों के लिए ही खाद्य देते हैं। इसके द्वारा मृदा की जल धारण करने की क्षमता में काफ़ी वृद्धि हो जाती है, यानी मृदा को जल को जो है कंजर्व करने में काफ़ी जो है हेल्प मिल जाती है। मृदा इसी जैविक पदार्थों द्वारा जो है वनस्पति का पोषण करती है, यानी जो मिट्टी होती है वो सारे वनस्पतियों को जो है इसी प्रकार पोषण करती है और उसको वृद्धि करने में हेल्प भी करती है। इसके बदले में वनस्पति का आवरण मृदा की ऊपरी परत जो है उपजाऊ परत की अपरदन की रक्षा भी करती है। वनस्पति का जो है अब आवरण वर्षा के जल को बहने से भी रोक देती है, यानी जो वर्षा के जल होते हैं वो वनस्पति जो है रोक देती है, यानी पेड़ पौधे वर्षा के जल को जो है बहने से रोकती है और इसे मृदा की निचली परतों में रिसने की मजबूती भी करता है। और इस आवरण के जो है मृदा की नमी का बाष्पीकरण भी कम होता है और इसी प्रकार उपजाऊ और विकसित मृदा बनने में सहायता मिलती है।
देखिए, अगर इस बात को अगर सिंपल लैंग्वेज में समझना चाहोगे तो बात यही आती है कि पेड़ पौधे के द्वारा जो गिरा हुआ पत्ता होता है वो धरती पे बिछ सी जाती है और वो जो होता है सड़ गल के जो है धरती के लिए जो है खाद के रूप में बन जाती है, जिसे पौधा उसको यूज़ करते हैं। अगर मान लीजिए पौधा वहाँ पर कई मात्रा में उगेगा तो वहाँ की मिट्टी को जो है पेड़ पौधे पकड़ के रखेंगे और उसको बहने भी नहीं देंगे। यानी देखा जाए तो एक दूसरे के लिए ये जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट भूमिका अदा करती है। जैसे आपको भी Tripan study centre के लिए हेल्प करने की बात बार बार कही जाती है कि जितना हो सके इस वीडियो को दूसरे बच्चों तक तो पहुंचाना है। जैसे कि यहाँ पर जो है पत्तियाँ और जो है मिट्टी कितना अच्छा जो है तालमेल बना बना रहे हैं। तो इसी तरह आप में और मुझमें भी तालमेल अच्छा होना चाहिए, तभी जो है आप सक्सेस की उन जो है ऊंचाई पे पहुँच पाओगे जहाँ आपकी जाना है। तो इसके लिए जो है सदैव ही आपको अपना कार्य करना है और मुझे भी अपना कार्य करना है। तो यही बात यहाँ दर्शाने की कोशिश कर रहा है कि अगर वो पत्ते की जो है एक परत सी बढ़ बिछ जाएगी तो बाष्पीकरण भी कम होगा और बाष्पीकरण कम होगा तो पेड़ पौधों के जो है पानी का जो है समस्याओं से जूझना नहीं पड़ेगा। यहाँ पर बात आती है दो जो बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए, जलवायु और वनस्पति वह जो है जीव जंतु मृदा निर्माण की प्रक्रिया यानी क्रियाशील कारक है, यानी ये काफ़ी एक्टिव जो है होते हैं, जिसमें जलवायु, वनस्पति, जीव जंतु सम्मिलित होते हैं, उसमें क्रियाशील कारक यानी एक्टिव कारक होते हैं। और मूल शैल पदार्थ, उच्च बाद और समय, ये जो होती है पासिव कारक होती है, यानी निष्क्रिय कारक के रूप में देखा जा सकता है। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है मृदा की सतत स्थिति। देखिए, मिट्टी की सतत स्थिति कैसे होगा, यानी इसे हम सिंपल अगर देखें तो इसे हम कहेंगे SOIL प्रोफाइल, यानी इसको मृदा की सतत, इसे क्या कहेंगे दोस्तों, जो है SOIL प्रोफाइल। तो एक मृदा की परतों जो कमाबेश धरातल के समांतर होती है तथा इसमें मृदा के विशेष गुण होते हैं, उसे मृदा की समस्त स्थिर कहते हैं। यानी देखा जाए साधारण शब्दों में तो मिट्टी में जो गुण पाए जाते हैं, यानी सहयोग कमावेश धरातल की समांतर होती है, इसमें मृदा के विशिष्ट गुण होते हैं, उसे यह मृदा की सतत स्थिति कहते हैं। मृदा सतत वृद्धि में मृदा में जो है सुस्पष्ट परतें होती है, जो भौतिक और रासायनिक संगठन होती है और जैविक पदार्थ और संरचना में एक दूसरे से काफ़ी भिन्न होती है। मृदा सतहों के दर्शन वाले जो है परिच्छेदकार को जो है मृदा प्रक्षेपण कहते हैं। अब यहाँ पर एक डायग्राम जो देखोगे तो इससे जो है क्लियर हो जाएगा, कई क्लास के बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट है, तो हर एक बच्चों को देखना चाहिए जिनके ये सिलेबस में है। देखिए यहाँ पर SOIL प्रोफाइल के रूप में आपके समक्ष डायग्राम है, इसमें सबसे ऊपर देखिए ह्यूमरस है, ऊपरी मृदा है, उप मृदा, अर्ध स्तर, आदृश शैल, अपक्षय नहीं, यानी स्वतंत्र स्थिति, ठीक है, संदर्भ स्थिति, समस्त स्थिति और स्तर मृदा स्थिति। ये सारे चीज़ें जो होती है कई मानने में हमारे जो होते हैं सोइल प्रोफ़ाइल के अंतर्गत ही आता है और इनका सबका जो है अपना एक विशेष स्थान होती है और ये जो होते हैं पेड़ पौधों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण होते हैं और इन्हीं क्षेत्रों में जो है ह्यूमस के क्षेत्रों में पौधे जो है आगे ग्रोथ करके जो है एक अच्छा पेड़ बन जाते हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट जो है इंसानों के लिए रोल भी निभाते हैं। यहाँ पर जो मुख्य मृदा स्तरों और उनकी विशेषताओं का संक्षेप में पुनरीक्षण किया गया है अत्यंत महत्वपूर्ण है। यानी सोइल प्रोफ़ाइल के रूप में यहाँ जो वर्णन हुआ है अत्यंत महत्वपूर्ण है। कहते हैं चार मुख्य मृदा स्तर जो होते हैं, मृदा स्तर होते हैं, इसमें क, ख, ग और घ जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। परत स्तर जो है क मृदा की ऊपरी परत होती है और इसे ऊपरी मृदा ही कहते हैं। इसमें ह्यूमस की मात्रा सबसे अधिक पाई जाती है, यानी ह्यूमस की सबसे अधिक मात्रा जो है क पाठ में ही होता है, इसलिए इसका रंग काफ़ी काला होता है। परत स्थिति में ख ऊपरी मृदा के निचले होती है, यानी उसके हम उपमृदा मृदा कहते हैं। वास्तव में निक्षाप निक्षरण क्रियाओं को जो है पेटी यानी जोन होती है, ये दो परत सतत स्थिति मृदा मुख्य भाग होता है। परत और सतत स्थिति ग वास्तव में मूल शैल का अपेक्षित भाग होता है और इस परत का रंग उस मृदा की अपेक्षा कुछ अधिक काली होती है, क्योंकि इस मृदा में घुले हुए पदार्थ जमा हो जाता है और मिट्टी के ये घुले हुए पदार्थ वास्तव में ह्यूमस या खनिज के बहुत ही महीन कण होते हैं, यानी बहुत ही छोटे छोटे कण होते हैं। और परत के साथ स्थिति घ व मूल्य शैल होते हैं जिसका अपक्षय नहीं होता है। यह मिट्टी पर छेदन की सबसे निचली परत होती है। देखिए, अगर आपके क्वेश्चन में सोइल प्रोफ़ाइल के वर्णन आ गया तो आप इतना वर्ड जो मैंने भी बताया है अगर वो आप लिख लेते हो तो काफ़ी रहेगा। इसमें कोई बड़ी बात नहीं, उन्होंने क ख ग के रूप में जो है परिभाषित कर दिया गया है। पहले पार्ट को जिसमें ह्यूमरस होती है उसको क कहा गया है और दूसरा जो है ख है उसमें उपमृदा कहते हैं, जो कि उसके निचले परत होती है। तीसरा ग जो होती है उसमें बहुत महीन करण परत होती है। तो आपने इसी तरह से जो है इसको वर्णन कर देना है और पूरे के पूरे मार्क्स प्राप्त कर लेना है। तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं था, कोई इसमें विशेष खास नहीं था, सिर्फ आपको इसको समझना है, जानना है और एग्जाम में अच्छे से लिखना है। यहाँ पर जो हमारा अत्यंत महत्वपूर्ण टॉपिक आया है मृदा अपरदन। देखिए, मृदा अपरदन जो है कई क्लासों के बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट है, जिनके सिलेबस में है वो ये देख सकते हैं, समझ सकते हैं, क्योंकि मृदा अपरदन के विषय में यहाँ जो है ऐसा समझाया जा रहा है जो कि काफ़ी सफिशिएंट रहेगा और एग्जाम भी उसे काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। तो कहते हैं मृदा अपरदन जो है प्राकृतिक कारक दो कारकों पर बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, एक तो जल होती है, एक पवन होती है, जो मृदा अपरदन के लिए सबसे बड़ा जो है उत्तरदायी होती है। मृदा अपरदन के पुण्य स्थान से अधिक दर से जो है मृदा निष्कासन को मृदा अपरदन कहते हैं। यानी कहीं पर अगर कोई ज़मीन धरती है, वहाँ तेज़ी से अगर मिट्टी की बहाव हो रही है तो इसको मतलब है कि वहाँ मृदा अपरदन हो रही है। यानी यही बात बहुत बताया गया है कि मृदा से पुण्य स्थान से अधिक दर से, यानी काफ़ी अधिक अमाउंट से जो है निष्कर्षण होना मृदा अपरदन के अंतर्गत आता है। अगर हम बात यहाँ पर करते हैं मृदा अपरदन के प्रकार की, तो आपको ये पता होना चाहिए कि मृदा अपरदन जो मुख्य रूप से चार प्रकार की होती है, ठीक है। पवन अपरदन हो जाता है, परतदार अपरदन होता है, नलिका अपरदन होती है और अब नालिका अपरदन होती है, जिसको हमने इंग्लिश में भी देखा था कि विंड्स जो है इरेजन्स होती है, ठीक है। उसके बाद क्या था आपका वेल्स इरेजन्स थी और आपका जो है गुल्ली इरेजन था। तो ये सारे इरेजन्स बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर मान्यता रखता है। सबसे पहले हमारे समक्ष यहाँ आता है पवन अपरदन। देखिए पवन अपरदन जो है कई मानने में अत्यंत महत्वपूर्ण है, क्योंकि पवन बहुत बड़ी मात्रा में बालू और मिट्टी को महीन कणों को मरुस्थलीय प्रदेशों को जो है उड़ाकर निकटवर्ती खेती वाली भूमियों पर जो है बिछा देती है। आपने देखा भी होगा कि जब बहुत तेज हवाएं चलती है तो कई मात्रा में जो है अपने साथ धूल कण लेके चली जाती है। तो सारे के सारे जो होती है मिट्टी के कण होते हैं। इस प्रकार ये जो है इन भूमियों की जो उर्वरकता को भी नष्ट करते हैं और इस प्रकार के अपरदन को हम पवन अपरदन के नाम से जानते हैं और ये बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट भी यहाँ पर रखता है। इस प्रकार के अपरदन को पवन अपरदन कहते हैं और इस प्रकार का अपरदन संसार के मरुस्थल तथा निकट जो है इनके निकटवर्ती प्रदेशों में हो रहा है। भारत में थार मरुस्थल एक लाख वर्ग किलोमीटर से भी अधिक क्षेत्र को घेरे हुए है और थार मरुस्थल का विस्तार राजस्थान, गुजरात, हरियाणा और पंजाब में है और ये पवन अपरदन के अत्यधिक प्रभावित करने वाले क्षेत्रों के अंतर्गत आता है। तो ये समझ गए हो गई पवन अपरदन जो होती है यानी जो है मिट्टी के जो है महीन परतों को उड़ा के ले जाने की प्रक्रिया को पवन अपरदन कहते हैं और ये कई क्षेत्र जो है मान्य में मरुस्थलीय क्षेत्रों में काफ़ी होता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए था। उसके पश्चात हमारे समक्ष जो है परतदार अपरदन। देखिए जब कहते हैं जल जब एक परत के रूप में बहता है तो मृदा की पतली परतों को अपने साथ बहा ले जाता है। यानी जब कोई जो है जल जो है बहती है तो आपने देखा भी होगा कि उसके साथ एक छोटी सी जो है परत बहती चली चली जाती है और इस प्रकार के अपरदन को जो है परतदार अपरदन कहते हैं। और इस प्रकार का अपरदन सामान्यतः नदी घाटी या बाढ़ से प्रभावित क्षेत्रों में देखने को मिला है। जहाँ बाढ़ आती रहती है वहाँ पर इस तरह के अपरदन जो है आम बात है। आपने देखा होगा कि बाढ़ आ जाने के बाद जो होता है घरों में कीचड़ सी भर जाती है, तो वही महीन कणों की बात किया जा रहा है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती है, इसे हम परतदार अपरदन के रूप में देख सकते हैं। और ये जनरली बाढ़ क्षेत्र प्रभावित क्षेत्रों में ही होती है, क्योंकि वो मिट्टी काफ़ी उपजाऊ भी होती है तो इसलिए फ़ायदा भी रहता है, लेकिन नुकसान तो अत्यधिक मात्रा में होता है। इस प्रकार के अपरदन को लंबे समय में मृदा की जो है ऊपरी परत हट जाती है और मृदा जो है अनुपजाऊ भी हो जाती है। यानी जहाँ से ये बह के आती है वो क्षेत्र जो होता है अनुपजाऊ हो जाती है, क्योंकि इंपॉर्टेंट मिट्टी जो होती है पानी के साथ बहा के जो है बाढ़ वाले क्षेत्रों में ले जाता है, जिसकी वजह से जिस क्षेत्र से वो बहा है वहाँ पर जो मिट्टी हो जगह होगी अनुपजाऊ हो जाएगी और वहाँ पर जो है जहाँ पर ये बह के जाएगी वहाँ पर काफ़ी मात्रा में उपजाऊ हो जाएगा।
आलिक अगला जो है हमारा है नदी का अपरदन। देखिए धरातलीय पदार्थ और सामान्य मृदा का बहते हुए जल के धारा निष्कर्षित नदी जो नदी का अपरदन कहलाता है। और इस प्रक्रिया के अंदर बहुत सी जो है जो है क्षुद्र सरिता वर्षा ऋतु में बन जाती है और इसकी गहराई केवल कुछ सेंटीमीटर होती है और यह अपरदन भी करती है। इसी नदी का अपरदन के नाम से भी जाना जाता है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। उसके पश्चात हमारे समक्ष जो है अब नालिका अपरदन। देखिए अब नालिका अपरदन क्या है, कहते हैं जल ढाल की और जब जो है नलियों में बहता है तो वहाँ मृदा के कणों को जो उखाड़ कर बहा ले जाता है और इसे अवनालिका बन जाती है। ये ये धीरे धीरे गहरी और चौड़ी होकर विस्तृत क्षेत्रों में फैल जाती है और इस प्रकार अपरदन को जो है अवनालिका अपरदन कहते हैं। इस प्रकार के अपरदित भूमि को जो है वो खत भूमि भी कहते हैं। हमारे देश के दो नदियां यमुना और चंबल ने उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में अवनालिका अपरदन के द्वारा काफ़ी बड़े क्षेत्र को उखित भूमि में बदल दिया है। कहते हैं बहुत बड़ी बात है, हमारे देश में भी इस तरह के अपरदन है, जैसे उत्तर प्रदेश में देख लीजिए, मध्य प्रदेश में भी देख लीजिए, तो इस तरह के जो है अवनालिका अपरदन का ही मानने में जो है भूमि को जो है काफ़ी नुकसान पहुंचाया है। अंतिम दो प्रकार के अपरदन कई कारकों से प्रभावित होती है। ये कारक जल और प्रवाह की मात्रा और गति, मृदा की अपरदित होने की क्षमता, ढाल का स्वरूप और मृदा के जो है गठन का बनावट, वर्षण और स्वरूप तथा वनस्पति के आवरण पर डिपेंड करता है। यानी ये कई मानने में इंपॉर्टेंट है कि ये जो है अपरदन कई कारकों पर प्रभावित करते हैं और ये कारक जल जो है प्रभाव की मात्रा और गति भी हो सकती है या मृदा की अपरदित होने की क्षमता भी हो सकती है, या ढाल का स्वरूप भी हो सकता है, या मृदा की जो है गठन का बनावट भी हो सकता है, या वर्षण का स्वरूप तथा वनस्पति का आवरण भी इसके रूप में देखा जा सकता है। पवन अपरदन में जो है पवनों या आंधियों की गति और बारंबारता और वनस्पति आवरण मुख्य कारक के रूप में देखा जा सकता है। कहते हैं सागर की लहरें उन तटवर्ती क्षेत्रों में अपरदन करती है जो चूने के पत्थर जैसी कमजोर शैलों से बने हुए होते हैं और इस प्रकार के अपरदन केरल के तट पर काफी बड़े पैमाने पर होता है। पर्वतीय क्षेत्र और नदीय द्रोणियों में जो है नदी द्वारा जो है मार्ग बदलने और हिमपात से मृदा का बहुत अधिक अपरदन होता है, जो कि कई मायने में इंपॉर्टेंट भी होता है। यदि हम बात यहाँ पर करें इंपॉर्टेंट फैक्ट की, तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट फैक्ट के रूप में या समरी के रूप में ये बातें आपको नोट डाउन भी कर लेना चाहिए और लिख भी लेना चाहिए, क्योंकि सबका निचोड़ यहाँ पर यही है। कहते हैं प्राकृतिक शक्ति या मानव क्रियाओं से मृदा के अपरदन को हटने की प्रक्रिया को जो है मृदा अपरदन कहते हैं। यानी या तो प्राकृतिक शक्ति हो सकती है या मानव क्रियाकलाप होता है, जिसकी वजह से मिट्टी की जो परत है अपरदन होती है, इसे मिट्टी अपरदन कहते हैं। मृदा का अपरदन चार प्रकार से होती है, पवन अपरदन, परतदार अपरदन और नालिका अपरदन और अब नालिका अपरदन। यानी चार प्रकार से जो है इसकी मिट्टी का अपरदन होता है।
ठीक है, मृदा अपरदन को प्रभावित करने वाले कारक के रूप में जल प्रभाव की मात्रा को देखा जा सकता है, उसकी गति, ढाल का स्वरूप और मृदाओं के गठन और बनावट तथा पवनों की बारंबारता और गति। तो इन्हीं चीज़ों पर जो है काफ़ी ये डिपेंड करता है। यहाँ पर जो हमारा अत्यंत महत्वपूर्ण टॉपिक आया है मृदा संरक्षण। देखिए, मृदा संरक्षण करना अत्यंत महत्वपूर्ण है, नहीं तो हमारे उपजाऊ मिट्टी जो है हमारे पास नहीं रह जाएँगे। तो इसलिए मृदा संरक्षण करना अत्यंत महत्वपूर्ण में से माना जाता है। और मृदा अपरदन कैसे करें, इसके विषय में जो है हम यहाँ पर चर्चा करेंगे और जानेंगे और मृदा अपरदन के कौन कौन से मेथड है जिससे हम इसको संरक्षित कर सकते हैं। मृदा एक बहुत ही महत्वपूर्ण संसाधन माना जाता है और यह एक प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से विभिन्न प्रकार के जीवों का जो है भरण पोषण करता है। यहाँ तक इंसान का भी भरण पोषण जो है मिट्टी के द्वारा ही होता है। ठीक है, अगर मिट्टी उपजाऊ न रहे तो कहते हैं इंसान भी जो है जिंदा रहना संभव नहीं है। इसके अतिरिक्त मृदा निर्माण एक बहुत ही धीमी प्रक्रिया होती है, क्योंकि आपको आपने देखा भी होगा कि कई साल लग जाते हैं मिट्टी के निर्माण होने में। मृदा अपरदन की प्रक्रिया जो है प्राकृतिक इसे अनु, अनूठे उपहार केवल नष्ट ही नहीं किया जा, जा रहा है, अतुल इसके अनेक प्रकार की समस्या भी पैदा किया जा रहा है। आपने देखा होगा कि इंसान जितना विकसित हुआ है उतना ही जो है मिट्टी को प्रदूषण करने में अपना जो महत्वपूर्ण योगदान दे रहा है। कहते हैं ये महत्वपूर्ण योगदान आगे चल के इंसानों के लिए एक सबब का कारण बन सकता है। इसलिए समय रहते अगर इंसान समझ गया कि मिट्टी हमारे लिए कितने इंपॉर्टेंट है और इसको कैसे बचाया जाए, तो हो सकता है कि ये हमारे आने वाले पीढ़ियों के लिए काफ़ी फायदेमंद हो। मृदा अपरदन से बाढ़ें आती है और इस बाढ़ों से सड़कों, रेल मार्ग, पुल, जल विद्युत परियोजनाएं, जल आपूर्ति और पंपिंग केंद्र और काफ़ी हानि पहुंचती है। ये तो आपसे कुछ छुपा हुआ बात नहीं है कि मृदा अपरदन के कारण न जाने कितने डैम, कितने जो है परियोजनाएं, विद्युत, जल, कितने ही सरकार के जो है साल में नुकसान होती है, जिसका वर्णन शायद करना संभव नहीं है। लेकिन संभव तो ये है कि हम कुछ हद तक अपनी गतिविधियों से मृदा जो है अपरदन को रोक रोक भी सकते हैं। मृदा संरक्षण स्थापत्य उन विधियों से है जो मृदा को अपने स्थान से हटाने से रोकते हैं और संसार के विभिन्न क्षेत्रों में मृदा अपरदन को रोकने के लिए विभिन्न विभिन्न विधियां अपनाई गई है और इन विधियों का विवरण कुछ नीचे दिया गया है जिसको आपको समझना चाहिए। सबसे पहले हमारे समक्ष आता है वन संरक्षण। देखिए, वनों के वृक्षों की जो है धुआंधुर कटाई मृदा अपरदन का प्रमुख कारण में से माना गया है। कहते हैं इंसान को जो है टॉप पे पहुंचने की जो आदत बन गई है, उसने क्या किया है, प्रकृति को नष्ट कर दिया है और इसके कारण क्या हुआ, बहुत से पेड़ पौधों जो है खुलेआम काटी जा रही है, बहुत ही समस्या जो है मिट्टी के लिए उत्पन्न कर रहे हैं। तो इसलिए वन संरक्षण में सबसे बड़ी कठिनाई जो होती है धनाधुर जो है कटाई में, यानी वृक्षों की कटाई के कारण प्रमुख कारण के रूप में देखा जा सकता है।
वृक्षों की जड़ें जो है मृदा पदार्थों को बाँध के रखती है, यानी कब्ज के जो है पेड़ पौधे रहते हैं तो मिट्टी के जो होते हैं बंधे हुए रहते हैं। यही कारण है कि सरकारों ने वनों को सुरक्षित घोषित कर दिया है तथा इन वनों में जो है वृक्षों की कटाई पर रोक भी लगा दी गई है। मिट्टी का संरक्षण कई मायने में बहुत ही महत्वपूर्ण रहता है। यह विधि सभी प्रकार के भू जो है भागों के लिए उपयुक्त होती है, यानी कहीं भी आप चले जाओ इस प्रकार के मेथड जो है कई मायने में इंपॉर्टेंट रहता है। वनों को वर्षा लाने वाले दूत कहा जाता है। अगर मान लीजिए वन नहीं रहेगा तो वर्षा होने की चांसेस भी नहीं रहेंगे। आपने देखा भी होगा कि आज के समय जो है वर्षा ने अपना समय अवधि चेंज कर लिया है। जब वर्षा नहीं होना होता है तब वर्षा होती है, जब वर्षा होने का समय होता है तो नहीं होती है, क्योंकि बहुत बड़ी विडंबना बन गई। उसके पश्चात हमारे समक्ष है वृक्षारोपण। देखिए वृक्षारोपण अत्यंत महत्वपूर्ण है। कहते हैं अगर आपने मिट्टी को बचाना है, संसार को बचाना है तो वृक्षारोपण भी करना ये प्रत्येक व्यक्ति का दायित्व होना चाहिए। नदी, घाटियाँ, बंजर भूमि तथा पहाड़ी ढालों पर वृक्ष लगाना मृदा संरक्षण की सबसे दूसरी विधि में से माना जाता है। इसे प्रदेशों में मृदा का अपरदन कम हो जाता है और मरुस्थलीय सीमांत क्षेत्रों में पवन अपरदन की नियंत्रण करने के लिए जो है वृक्षारोपण एक प्रभावी उपाय माना गया है। कहते हैं वृक्षारोपण तो दूर की बात है, लोग जो है इसको दिन पर दिन काट के जो है इसको कम से कम करने पे लगे हुए हैं। मरुस्थलीय क्षेत्रों को सीमावर्ती भागों में जो है वृक्ष लगाकर रेगिस्तानी रेत को खेतों में जमने से जो है जमने से रोका जा सकता है। इस तरह जो है मरुस्थलीय क्षेत्रों की वृद्धि पर अंकुश लगता है। हमारे देश में थार मरुस्थल के विस्तार को रोकने के लिए राजस्थान, हरियाणा, गुजरात तथा पंजाब में बड़े पैमानों पर वृक्ष लगाए जा रहे हैं, जो कि बहुत जरूरी भी है और बहुत इंपॉर्टेंट भी है। उसके पश्चात हमारे समक्ष है बाढ़ नियंत्रण। देखिए वर्षा ऋतु में नदियों में जल की मात्रा बढ़ जाती है। ये तो आपको भी पता है कि वर्षा ऋतु में नदियों में जल की मात्रा बढ़ती है और इससे मृदा अपरदन में वृद्धि काफ़ी हो जाती है। बाढ़ नियंत्रण के लिए नदियों का बाँध बनाए गए हैं और इससे मृदा का अपरदन रोकने में काफ़ी हद तक मदद मिलती है। नदियों के जल को नहरों द्वारा जो है सूखाग्रस्त क्षेत्रों की ओर मोड़कर तथा जल संरक्षण के अन्य सुन जो है सुनियोजित विधियों द्वारा भी बाढ़ को रोका जा सकता है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट विधियों में से एक माना गया है। कहते हैं नियोजित, देखिए नियोजित चराई, चराई की वजह से यानी ग्रासिंग की वजह से भी बहुत बड़ी समस्या यहाँ पर खड़ी हो जाती है। अत्यधिक चराई से पहाड़ी ढालों की मृदा ढीली हो जाती है, यानी पेड़ पौधों को जो है जानवरों द्वारा खिला देना जो है वहाँ की मिट्टी को ढीला कर देने के बराबर है। और जल इन ढीली मिट्टी को जो है आसानी से बहा ले जाती है, क्योंकि मिट्टी अगर ढीली हो जाएगी तो बहाना जो है संभव हो जाता है। इन क्षेत्रों में जो है नियोजित चराई से वनस्पति के जो आवरण को बचाया जा सकता है, यानी हम उसमें कम से कम चराएँ जिससे जो है बचाया जा सकता है।
और इस प्रकार इन क्षेत्रों के मृदा अपरदन को कम भी किया जा सकता है, जो कि बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट विधि में से एक माना जा सकता है। तो इसके लिए जो है बाँध बनाना अगला टॉपिक है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए, बाँध बनाना भी बहुत ज़रूरी है। अगर आप मिट्टी को संरक्षण करना चाहते हैं तो बाँध बनाना अत्यंत महत्वपूर्ण रहता है। कहते हैं अवनालिका अपरदन से प्रभावित जो भूमि में जो है बाँध या अवरोध बनाकर मृदा अपरदन को रोका जा सकता है। और यह विधि न केवल मृदा का अपरदन रोकती है, अतुल इससे मृदा की उर्वरकता भी काफ़ी बनी रहती है। जल संसाधनों संरक्षण जो है भूमि की समतल करने में भी जो है बाँध काफ़ी इंपॉर्टेंट जो है अपनी भूमिका अदा करती है। उसके पश्चात सबसे इंपॉर्टेंट है सीढ़ीदार खेत बनाना। देखिए, अगर आप पर्वतीय क्षेत्र में रहते हैं, पहाड़ों पर रहते हैं, तो पर्वतीय क्षेत्रों में ढालों पर मृदा संरक्षण की जो है सीढ़ीदार खेत ही बना करके एक अन्य विधि है, जो कि बहुत काफ़ी आसान विधि भी है। सीढ़ीदार खेत बनाने से तलपत्ते जो है पर्वतीय क्षेत्रों में ढलान के पार जो आर पार जो है समतल चबूतरे बना, बनाने से है। और इस विधि से इन क्षेत्रों में मृदा का अपरदन जो है रुक जाता है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। साथ ही जल संसाधनों की समुचित उपयोग भी हो जाता है और इस प्रकार खेतों में फसल, फ़सलें उगाई जा सकती है, जो कि बहुत काफ़ी जो है कारगर सिद्ध भी हो सकता है। इसे सीधेदार खेत जो है पर्वतों पर जो है करना अत्यंत फायदेमंद माना जाता है। उसके पश्चात हमारे समक्ष समोच रैखिक जुताई। देखिए, बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मृदा संरक्षण की यह विधि जो है तरंगगति भूमि वाले प्रदेशों के लिए सबसे अधिक उपयुक्त माना गया है। भूमि के सामान्य ऊंचाई पर जोतने से हल के जो है कुड़ यानी नलियां ढाल के आर पार बन जाती है और इससे मृदा के अपरदन की गति में भी काफ़ी कमी आ जाती है। और यह विधि मृदा उर्वरकता और अनंतता बनाए रखने के लिए भी प्रयोग में लाई जाती है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इसलिए समोच रैखिक जुताई जो है अत्यंत महत्वपूर्ण माना जाता है। उसके पश्चात हमारे समक्ष है कृषि की पर्दार विधि अपनाना। देखिए, मृदा संरक्षण की यह विधि जो है मरुस्थलीय और अर्ध मरुस्थलीय प्रदेशों के लिए तरंग गति मैदान के लिए सबसे अधिक उपयुक्त मानी जाती है। इस विधि में खेतों को जो है पट्टियों में बा जो है बांट दिया जाता है, यानी खेतों को जो है पट्टियों के रूप में बना दिया जाता है और एक जो है पट्टी में एक जो है साल खेती की जाती है, जबकि दूसरी पट्टी बिना जोते बोए खाली पड़ी रहती है। छोड़ी गई पट्टी की वनस्पति का आवरण मृदा अपरदन को रोकता है तथा जो है उर्वरकता बनाए रखता है। अगले वर्ष इस प्रक्रिया को जो है उलट दिया जाता है, यानी जिसमें पहले जो है छोटे छोटे खाली छोड़ दिया गया था उस पर कृषि करते हैं और इसमें कृषि किए थे उनको खाली छोड़ दिया जाता है। तो ये विधि काफ़ी इंपॉर्टेंट भी रहता है, कारगर भी रहता है, लेकिन आज के समय में ये अपनाना संभव नहीं है, क्योंकि जनसंख्या जिस प्रकार बढ़ती चली जा रही है तो खेती करना भी जरूरी है, नहीं तो कहते हैं इतनी बड़ी जनसंख्या के लिए अन्य पूर्ति करना शायद किसी भी देश के लिए संभव न हो। आगे है स्ववर्धनन। देखिए, स्वय संवर्धन से तात्पर्य मृदा की उर्वरकता को बनाए रखने के लिए चुने हुए खेतों में विभिन्न फसलों की बारी बारी बोने से है। हाँ, ये प्रक्रिया जो है कई मायने में हेल्पफुल रहेगा, क्योंकि इसमें जो है हम फसलों की जो है रोटेशन करते हैं।
यानी बारी बारी फ़सलों को बोने से इस प्रक्रिया जो है काफ़ी कारगर सिद्ध होता है। कहते हैं इस प्रकार जो है संवर्धन के द्वारा जो है ऐसे खेतों की उर्वरकता भी बनी रहती है, जिनसे लगातार कोई ना कोई फ़सल जो है फ़सल खड़ी रहती है। यह विधि उन क्षेत्रों के लिए उपयुक्त है जहाँ जनसंख्या के दबाव के कारण खेती के लिए भूमि कम रह गई है और यह विधि संसार के अधिकतर देशों में अपनाई भी जाती है और यह काफ़ी सशक्त भी है और काफ़ी ज़रूरी भी है, क्योंकि इससे जनसंख्या की जो है अन्य पूर्ति भी हो जाती है और खेती की जो उर्वरकता है वो बनी रह जाती है। उसके पश्चात हमारे समक्ष है भूमि उधार। देखिए उधार के क्या मतलब है? जल कहते हैं जल द्वारा बनी ख्यात भूमियों को जो है समतल करके भी मृदा अपरदन अपरदन को रोका जा सकता है। यानी आप समतल करके भी जो है मृदा अपरदन को रोक सकते हैं। मृदा संरक्षण की यह विधि नदी घाटी और पहाड़ी प्रदेशों के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मानी जाती है। हमारे देश में जो है चंबल, यमुना नदियों के खात भूमियों वाले जो है विस्तृत क्षेत्रों के इस विधि द्वारा जो है समतल किया जाता किया जा रहा है और इससे जो है भूमि उधार के रूप में देखा भी जा रहा है कि हो सकता है कि इससे मृदा मृदा अपरदन में जो है काफ़ी हेल्प मिल जाए। कहते हैं मृदा संरक्षण की विधियां जो हमने पढ़ा अत्यंत महत्वपूर्ण है। इसमें वनों की रक्षा, वृक्षारोपण, बा, बाँध बनाना, भूमि उधार, बाढ़ नियंत्रण, अत्यधिक चराई पर रोक लगा देना, पट्टीदार या सीढ़ीदार कृषि, समोच्चरेखित जुताई और संवर्धन। देखिए सारे के सारे विधि जो है कई मायने में इंपॉर्टेंट है, जिसको अपनाना चाहिए।